Hey, hello, what is up internet? This is Ankit Arya Sam here and welcome back to Kotlin tutorial. Welcome to the lecture number three and आज हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो पिछली वीडियो में मैंने आपसे बात की थी वेरिएबल्स के बारे में और काफ़ी सारी चीज़ें हम लोगों ने सीखा था। kotlin क्या है, फीचर्स, वेरिएबल्स, वेरिएबल्स बनाना, प्रिंट करना, काफ़ी सारी चीज़ें हम लोगों ने ऑलरेडी सीख रखा है लेक्चर नंबर टू तक। और अब हम बात करेंगे, आगे बढ़ते हैं kotlin tutorial में। <clears throat> ये लेक्चर थ्री होने वाला है तो, और चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि आगे हम आज क्या पढ़ेंगे। तो ये सब मैंने I think बता दिया था आपको कि एक्सप्लिसिटली आप कैसे वैल्यू असाइन करते हैं एक variable में, एक्सप्लिसिट टाइप कैसे बनाते हैं, तो सेमीकोलन लगाकर आप बनाते हैं, रूल्स तक ये सब मैंने बताया था। अब हम पढ़ेंगे can we assign a value to another variable. एक variable के वैल्यू को क्या हम दूसरे variable में डाल सकते हैं। उसके बाद हम पढ़ रहे होंगे कन्वर्टिंग द वैल्यू को कैसे कन्वर्ट करते हैं variable को एक टाइप से दूसरे टाइप में। उसके बाद हम और सारी चीज़ें पढ़ेंगे, array के बारे में पढ़ेंगे कुछ चीज़ें, कुछ चीज़ें स्ट्रिंग लिटरल्स के बारे में पढ़ेंगे। तो और एक छोटा सा प्रोग्राम बनाएंगे जो बहुत मज़ा आएगा हमको वो प्रोग्राम बनाने में array में, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं और थोड़ा हम ऊपर जाते हैं। तो ऊपर हमें आज पढ़ना है, यहाँ से मैं थोड़ा सा छोटा करता हूँ और ये रहा हमारा। तो चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं हम। ओके, तो variable मैंने बनाया बताया था आपको, वैल्यू डालना बताया था, कैसे वैल्यू स्टोर करेंगे, कैसे सारी चीज़ें करेंगे, वो सब मैंने आपको सब बता दिया था। अब हम पढ़ेंगे can we, देखिए यहाँ से <clears throat> लेक्चर नंबर टू यहाँ से थ्री यहाँ से स्टार्ट होगा, lecture three. Can we assign a value to another variable. क्या हम अनदर दूसरे variable में पहले variable का जो वैल्यू है वो असाइन कर सकते हैं क्या? Can we assign a value to another variable, ठीक है। मतलब यहाँ एग्जांपल देखिए कि var x एक variable है, है ना, ये एक variable है और इसके साथ नीचे में एक variable है y, है ना। तो ये y variable में किसकी वैल्यू डाली गई है, x की। तो क्या हम ऐसा कर सकते हैं और कैसे कर सकते हैं? तो बिल्कुल कर सकते हैं, yes, but when you assign the value of one variable, यहाँ देखिए, when you assign the value of one variable to another, you need to make sure that their types are compatible with each other. Okay, ये इंपॉर्टेंट होना चाहिए, कंपैटिबिलिटी होनी चाहिए। मतलब कि मान लीजिए ऐसा ऐसा समझते हैं, एकदम एग्जाम्पल, एकदम सिंपल एग्जाम्पल लेके देखते हैं एकदम, कि एक इतना बड़ा बॉटल है, इसका इतना बड़ा मान लीजिए कि एक इंच का ढक्कन है, एक और बोतल है जिसका सेम साइज का बोतल है, उसका भी ढक्कन एक इंच का है और दोनों का ढांचा सेम है, मतलब कि दोनों का जो बनावट है वो सेम है। तो आप इस वाले बोतल के ढक्कन को इसके साथ रिप्लेस कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। मतलब कि अगर मैं चाहूँ बी और इस बॉटल का नाम रखते हैं ए। ए के ढक्कन को बी में लगा सकते हैं, बी के ढक्कन को ए में लगा सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ तब जब इन दोनों का साइज बराबर हो, है ना। सो सेम साइज हो, सेम तरह का बनावट हो, एक कंडीशन है। तो ठीक उसी तरीके से जब आप variable बनाएंगे, मान लीजिए हमने बनाया वैर ए, ठीक है, तो इस वैर ए में अगर आपने वैल्यू रख लिया 20 और आपने एक नीचे variable बनाया वैर बी, तो इसमें इस बी में क्या हम ए रख सकते हैं? ऐसा 20 नहीं, क्या हम ए डायरेक्ट रख सकते हैं? तो जी बिल्कुल रख सकते हैं, लेकिन तभी रख सकते हैं जब आपका कंपैटिबल टाइप होगा, डेटा टाइप जो होगा वो कंपैटिबल होगा, वो मैच करना चाहिए। मतलब बाय डिफ़ॉल्ट याद कीजिए मैंने आपको variable के ट्यूटोरियल में बताया है, बाय डिफ़ॉल्ट Kotlin में इंट टाइप का variable होता है, कंपाइलर इंट समझता है। अगर आप यहाँ पे टाइप ऐसे करके बाइट कुछ ना लिखें तो क्या समझता है, इंट समझता है, है ना, क्या समझता है, इंट, ठीक है। Variable a equal to twenty और ये इंट टाइप का है, और अगर आप यहाँ पे भी कोई टाइप ना दे तो ये भी इंट समझेगा, है ना, कंपाइलर आपका। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये भी इंट टाइप का है variable b, और variable a भी इंट टाइप का है। तो जब दोनों इंट टाइप का है तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये वाला कोड जो है सही है। इसका मतलब इस b में a का ये a value है, ठीक है, a variable है, और a के पास किसका रेफरेंस है, एक इंटीजर का रेफरेंस है जिसका वैल्यू क्या है, 20 है। तो इस b की वैल्यू भी क्या हो गई, 20 हो गई। b के पास भी किसका रेफरेंस हो गया, इस a का, समझ गए। तो इस तरीके से काम करेगा। कब, जब कंपैटिबल टाइप्स होने चाहिए, दोनों डेटा टाइप सेम होने चाहिए। ऐसा नहीं कि भाई एक और केस देखते हैं कि मान लीजिए आपने एक variable डिक्लेयर किया, यहाँ से आपने एक variable डिक्लेयर किया ऐसे वैर वैर नेम, है ना, आपने यहाँ से वैर नेम कर दिया डिक्लेयर, और इस नेम में आपने डाला लेट से जोए, जेड जे ओ ई, ठीक है, और यहाँ पे आपने एक variable डिक्लेयर किया वैर एक्स, ठीक है, और इसका टाइप आपने दे दिया इस एक्स में इंट, ठीक है। तो अब आप अगर यहाँ पर इंट दोगे, देखो इस variable में स्ट्रिंग टाइप है, है ना, ये मैंने आपको बताया है। ये variable में आपने क्या दिया, स्ट्रिंग टाइप दिया, राइट। अरे ये क्या रोटेट हो गया यार, मेरे को लगा अंडू है बट ये तो रोटेट हो गया। अरे अरे यार एक मिनट एक मिनट बस, ठीक है चलिए। तो यहाँ पर कौन सा variable है, ये variable स्ट्रिंग टाइप का है। ये नेम variable क्या हुआ, स्ट्रिंग टाइप का हुआ। लेकिन आप ध्यान से समझिए यहाँ पे ये जो स्ट्रिंग variable जब नेम टाइप का हुआ और ये स्ट्रिंग variable, नेम variable जो हुआ वो एक स्ट्रिंग टाइप का हुआ, हम यहाँ पे स्ट्रिंग डाल रहे हैं। और नीचे आपने दे दिया var x int, x variable declare किया जिसका टाइप है इंट। अगर आप इस टाइप में, इस इंट में नेम स्टोर करेंगे तो incompatible types compile time error आ जाएगा, क्योंकि आप इंट टाइप के डेटा में स्ट्रिंग का ऑब्जेक्ट रख रहे हैं, स्ट्रिंग टाइप का जो वैल्यू है वो रख रहे हैं, तो ये गलत है, ठीक है। मतलब मान लीजिए कि एक एक ऐसा बॉटल है, ठीक है, मतलब एक मान लीजिए कि कोका कोला का बॉटल है, एक पेप्सी का बॉटल है। आप पेप्सी के बॉटल को कोका कोला से रिप्लेस कर रहे हैं उसके कैप को, ठीक है, एक दूसरे से, तो कैसे होगा? वहाँ पर नहीं होगा, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम है, समझ गए? ऐसा नहीं होगा, जब भी ऐसी कंडीशन रहे तब नहीं होगा। इनकम्पैटिबल टाइप्स कभी भी मैच नहीं करेंगे और कभी भी जो है आपका वैल्यू वो एक दूसरे variable में स्टोर नहीं किया जा सकता एक दूसरे का वैल्यू, ठीक है। तो हमेशा ध्यान रखिए कि जब भी आपको variable का वैल्यू एक वैल्यू से दूसरे आ, मतलब दूसरे variable में एक का वैल्यू डालना होगा तो कंपैटिबिलिटी होनी चाहिए टाइप्स की, डेटा टाइप्स की, ठीक है। तो अगर मैं मान लीजिए कि यहाँ से इंटेलिजे आइडिया आपको खोल के दिखाऊं और थोड़ा सा प्रैक्टिकल करें तो मैं आपको बताता हूँ, पर तब तक हम ये देख लेते हैं थोड़ा सा, ये डेमो मैंने आपको बना रखा है ऑलरेडी यहाँ पे कि देखिए वेर में एक्स है, ठीक है, इस एक्स में, इस एक्स variable में फाइव वैल्यू है, मतलब कि ऑलरेडी ये इंटीजर है, राइट। अब इस इंटीजर में देखिए फाइव का एक फाइव एक इंट है जिसका ऑब्जेक्ट है, इस एक्स के पास फाइव का रेफरेंस है। वाई में हम एक्स डाल दे रहे हैं तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं हो रहा है। यहाँ से इस इंटीजर वाई के पास किसका रेफरेंस आ जा रहा है, इसी फाइव का। लेकिन आप ध्यान से समझिए कि वैर जेड लॉन्ग, जब लॉन्ग में हम डाल रहे हैं, अब की बार जेड को हमने लॉन्ग टाइप का बना दिया और हम इसमें एक्स डाल रहे हैं और एक्स में क्या है हमारा इंट है, तो यहाँ दिक्कत आ जाएगी, है ना। तो यहाँ पर करने के लिए हमको वैल्यू को कन्वर्ट करना पड़ेगा, राइट। पहले हम एग्जाम्पल थोड़ा सा देख लेते हैं और मैं यहाँ पे राइट क्लिक करके एक नया राइट क्लिक करके न्यू में जाके एक kotlin फाइल बना लेता हूँ और जिसका नाम रख देता हूँ, इसका नाम रखते हैं वेरिएबल्स डेमो टू, ठीक है, वेरिएबल्स डेमो, क्योंकि हम वेरिएबल्स में थोड़ा सा देख रहे हैं, फिर आगे पढ़ेंगे, ठीक है, कोई बात नहीं, थोड़ा सा ज़रूरी है ये, इसको छिपा देते हैं अभी के लिए। मैं लिखता हूँ फंक्शन, ठीक है, मेन, ओके, और इस मेन को मैं ऐसे ये लीजिए और यहाँ आ गए हम। अब इसमें हमको क्या लिखना था, मैं एक variable डिक्लेयर कर रहा हूँ, ठीक है, फेयर ए, इसमें हम डालते हैं टेन, ठीक है। अभी अगर हम प्रिंट करेंगे किसको, ए को, तो कोई दिक्कत नहीं होगी, हमको प्रिंट करके मिल जाएगा, ठीक है। अभी देखिए, अभी आप देखिए आराम से इसको एक एक चीज़ को देखते हैं थोड़ा सा पेशेंसली, ठीक है। और ये थोड़ा सा रन होने में टाइम लगा देगा क्योंकि चलो ठीक है, ये हो जाएगा रन, बस एक बार रन कर जाएगा तो तुरंत से रन हो जाएगा क्योंकि इसका जो प्रिंट होके मिल गई। अब मैं क्या कर रहा था कि भाई एक और variable मैं बी डिक्लेयर कर रहा हूँ, मैं इसमें कुछ भी वैल्यू डाल सकता हूँ, है ना। मान लीजिए मैंने डाला, लीजिए मैंने ये वैल्यू डाला और इसको मैं प्रिंट करता हूँ, ठीक है, प्रिंट एल एन, ठीक है, और इस प्रिंट एल एन में बी लिख देते हैं, यहाँ पर भी प्रिंट एल एन कर देते हैं, है ना। ये लीजिए मैंने कर दिया प्रिंट एल एन बी, और ये दोनों प्रिंट हो जाने देते हैं। उसके बाद मैं आपको समझाता हूँ कि इस बी में मैं कुछ भी variable, variable का वैल्यू रख रहा हूँ, ठीक है। लीजिए इसमें हमने एक इंट डाला है जो कुछ भी स्टोर ऐसे कर रहा है, लेकिन ध्यान से समझिए कि क्या इस बी में मैं ए ऐसे लिख सकता हूँ तो क्या वैल्यू आएगी अब, क्या, क्योंकि ये भी टाइप यही है, ये भी टाइप यही है। अरे एक्स इक्वल टू वाई कर दिया मैंने यार, बस वही चीज़ है। ए में मैंने इस बी में ए का वैल्यू डाल दिया, तो ए में क्या है, ए में वैल्यू टेन है, यहाँ टेन आउटपुट आ रहा था, तो यहाँ भी क्या आउटपुट आना चाहिए आपके हिसाब से, टेन आना चाहिए इस कोड के हिसाब से। तो देखो अगर कोड सही होगा तो आपका टेन आउटपुट आ जाएगा दोनों में, क्योंकि भाई ए इस बी में भी किसका रेफरेंस है, इस इंट ए का, ठीक है, जो वैर ए है वो देखिए आ गया। लेकिन जब नीचे बनाइए एक वैर नेम, ठीक है, मैंने बना दिया नेम अंकित, ओके, मैंने एक और variable बनाया एक्स, और इस एक्स में ये हो गया क्या हमारा, इसका टाइप दे देते हैं, ये एक्स कौन से टाइप का हो गया, इंट टाइप का। और क्या इंट टाइप में हम नेम का वैल्यू डाल सकते हैं, देखिए यहीं पे एरर आ गया, ठीक है, ये इंटेलिजे आइडिया इतना समझदार है, देखिए यहीं पे आ जाएगा एरर कि mismatch required int found string. आपने इंट यहाँ पे चाहिए क्योंकि आप यहाँ पे टाइप इंट बना रहे हैं, तो या तो आप इसको इंटीजर दीजिए, ठीक है, या तो आप इसको इंटीजर दीजिए, इन दोनों में से कुछ भी चेंज कीजिए, राइट। तो यहाँ पर भाई एरर आएगा, तो यही एरर को आपको सॉल्व करना है। मान लीजिए मैंने लिखा नेम, ठीक है, फिर भी आपको मन नहीं, आपने रन करवा दिया, भाई लीजिए कैसे चलेगा ही नहीं, इनकम्पैटिबल टाइप्स का एरर आ जाएगा कि भैया कंपेटेबिलिटी तो है नहीं। देखिए कि type mismatch, inferred type is a string but int was expected, कि यहाँ टाइप स्ट्रिंग है, ठीक है, ये नेम, और क्या एक्सपेक्ट किया गया था, एक्स में इंट टाइप का जो वैल्यू है वो एक्सपेक्ट किया गया था, राइट। लेकिन अगर आप इसको ऐसे ना लिखें, ठीक है, लीजिए मैंने ऐसे नहीं लिखा और इस इक्वल टू में डायरेक्ट मैंने नेम डाल दिया, ठीक है, और मैं अगर साउट करता हूँ और लिखता हूँ नेम, ठीक है, तो अब मैं नेम भी लिखूंगा ना तो देखिए अंकित आपको प्रिंट होके आ जाएगा, क्योंकि अब हमने उसको ये नहीं बताया कि कौन से टाइप का है। कंपाइलर खुद से यही समझ ले रहा है कि एक्स को हमको क्या बना देना है, स्ट्रिंग टाइप का बना देना है। यहाँ पर कंपाइलर भी खुद से समझ जा रहा है कि ये नेम जो है इसलिए जो है वहाँ पे टाइप सेफ है, ठीक है, कंपाइलर के भाई समझ जाता है, थोड़ा कंपाइलर जो है इन्फर कर लेता है, अनुमान लगा लेता है कंपाइलर खुद से कि यहाँ पर क्या जो टाइप है डेटा का वो क्या होना चाहिए, ऑब्जेक्ट जो है वो किसका बनना चाहिए। तो स्ट्रिंग टाइप का यहाँ बना है, तो हम इस एक्स में डायरेक्टली नेम स्ट्रॉन्ग कर ले रहे हैं। लेकिन जब आप यहाँ पे ऐसे लिख दोगे बाइट या इंट या लॉन्ग कुछ भी, तो ये एक्सप्लिसिटली हो गया। तो एक्सप्लिसिटली टाइप कहने का ये मतलब होता है कि एक्स में सिर्फ और सिर्फ बाइट ही वैल्यू ही जाएगा, ना उससे ज़्यादा ना उससे कम, बाइट वैल्यू ही जाएगा। तो बाइट वैल्यू तो हम डाल नहीं रहे हैं, हम क्या डाल रहे हैं, नेम डाल रहे हैं। नेम क्या है, यहाँ पे ऊपर में स्ट्रिंग है, तो अच्छा यहाँ पे एरर आ रहा है देखिए अभी, है ना। लेकिन अगर मैं इस नेम की वैल्यू को बाइट डाल दूँ, लीजिए 123 डाल दिया, तो अब क्या होगा इस एक्स में, ठीक है, इस एक्स में अभी यहाँ सेव कर दीजिए थोड़ा, वैर नेम में हमने डाला 123, ठीक है। अभी भी एरर आ रहा है क्योंकि ये एरर है, क्योंकि ये बाय डिफ़ॉल्ट इंट है, है ना। तो इसको अगर मैं इसे बाइट बना दूं इस नेम को, ठीक है, तो लीजिए दोनों बाइट बाइट हो गया और ये चल गया, प्रोग्राम आपका रन कर गया। तो ये प्रॉब्लम होती है जब आप इनकम्पैटिबल डेटा टाइप्स के बारे में थोड़ा नहीं जान रहे होते हैं कि भाई कंपैटिबिलिटी कैसे होती है, ठीक है। ये लीजिए आपका वन टू थ्री जो है नेम प्रिंट होके मिल गया। तो ये आपको थोड़ा ध्यान में रखना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। जब आपको कुछ ऐसा एरर आए कि भैया कंपेटिबिलिटी ऐसा कुछ कुछ फाउंड कर रहा है, कुछ मांग रहा है इंट और हम दे रहे हैं स्ट्रिंग, तो इस तरीके से आपको जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व करनी पड़ सकती है, कभी इंपॉर्टेंट होता है ये वेरिएबल्स के time. Okay, converting the value, ठीक है। अच्छा देखिए अब कन्वर्ट करना है, ठीक है, तो एक काम करता हूँ मैं आपको कुछ और एग्जाम्पल समझाता हूँ। मान लीजिए आपने क्या किया कि भाई ये जो variable है, यहाँ हम लोग देखिए एक एग्जाम्पल लिया हुआ है यहाँ पे कि var x equal to five var z में हम एक लॉन्ग टाइप का डेटा टाइप रख रहे हैं, ठीक है। मतलब कि मतलब कि मान लीजिए हमने एक और variable ऐसे बनाया, ठीक है, नीचे आते हैं और यहाँ लिखते हैं कन्वर्टिंग द वैल्यू, ठीक है, अरे यार value into another type, other type another type जो भी है। देखिए मैंने एक variable बनाया जिसका नाम है फर्स्ट नम, ठीक है। ये variable अभी इंट है, बाय डिफॉल्ट इंट है, तो हमने डाला 120 या 120। लीजिए अगर मैं प्रिंट करूंगा तो 120 आएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, है ना। मैंने एक और variable बनाया, ठीक है, जिसका नाम है सेकंड नम, सेकंड नम। इस सेकंड नम का टाइप जो है मैं ऐसे एक्सप्लिसिटली बता रहा हूँ इसको कॉलन लगा के कि लॉन्ग टाइप का रखो। इसमें वैल्यू किसकी रखो, 120 रखो, ठीक है। मैं 120 ऐसे लिख सकता हूँ, अभी कोई दिक्कत नहीं होगी, राइट। लेकिन मैं यहाँ पे फर्स्ट नम लिख देना चाहता हूँ। तो फर्स्ट नम क्या था, ध्यान से समझिए। फर्स्ट नम फर्स्ट नम इंट टाइप का था, है ना, और ये वाला कौन से टाइप का है, सेकंड नम, ये कौन से टाइप का है, लॉन्ग टाइप का है। तो अब ये तो स्टोर होगा नहीं, ठीक है। तो जब अब आपको जब स्टोर करना है, आप आपको मन ही है कि नहीं भैया हमको इस वैल्यू को कन्वर्ट करके मैं ऐसा कुछ फंक्शन चाहता हूँ कि ये वैल्यू खुद से स्टोर होके इसमें कन्वर्ट होके स्टोर हो ही जाए, तब क्या होगा? तो तब आपको एक फंक्शन यूज करना पड़ता है। अच्छा, फंक्शन क्या होता है, ठीक है, अगर मैं बात करूँ फंक्शंस की तो ऐसा समझो कि बने बनाए कोड्स हैं। अभी के लिए यही समझिए कि पहले से लिखे हुए कोड हैं जो आपका काम आसान कर देगा, आपको कुछ नहीं करना होगा, आपको बस थोड़ा सा एक लाइन लिखना पड़ता है, वो हो जाता है उससे काम, ठीक है। फंक्शन बना बनाया कोड है। फंक्शन क्या है? फंक्शन बना बनाया कोड है। फंक्शन क्या है? फंक्शन पहले से ही बना बनाया कोड है, ढेर सारा कोड जहाँ पर आप यूज करके कोई पर्टिकुलर फंक्शन के नाम का यूज करके कॉल करके उसको आप अपना काम आसानी से कर सकते हैं। अभी के लिए हम यही समझ रहे हैं, जब मैं आपको उप्स समझाऊंगा तो अच्छे से बात करेंगे फंक्शंस के बारे में, ठीक है। तो अभी हम इसको मिटाते हैं थोड़ा सा फंक्शन, ठीक है। क्या है हमारा एक फंक्शन होता है, ठीक है, और वो फंक्शन क्या है, देखिए कि मान लीजिए ये क्या है, सबसे पहले तो सेकेंड नम ये जो है आपका एक इंट है, ठीक है, इंट का एक ऑब्जेक्ट है जिसमें वैल्यू 120 स्टोर है। जैसे यहाँ पर आप देखो, ठीक है, तो यहाँ देखो इसके इसमें कि यहाँ पे x एक variable है, ठीक है, जिसमें एक ऑब्जेक्ट का रेफरेंस स्टोर है। ये रेफरेंस होता है, मैंने आपको बताया variable वाले वीडियो में कि एक रेफरेंस स्टोर होता है किसका, इंट टाइप का, और इंट में क्या डेटा है, फाइव है। तो फाइव डेटा जो है वो इस x के थ्रू, इस x के थ्रू variable के पास है, x variable के पास है मतलब फाइव, ठीक है। ये रेफरेंस होता है इसका, ऑब्जेक्ट का जो रेफरेंस है वो x के पास है फाइव का, ठीक है। अब इसी चीज को आपको लॉन्ग में बदलना है, है ना, इसी ऑब्जेक्ट को तो आपको लॉन्ग में बदलना है। मतलब कि मान लीजिए ये जो जेड वाला variable है इसका टाइप क्या है, इसका लॉन्ग है, है ना, इसके पास लॉन्ग टाइप का रेफरेंस है, और इस वाले variable x के पास इंट टाइप का रेफरेंस है। तो क्या मैं अगर ऐसा कर दूं कि इस x वाले variable का रेफरेंस टाइप भी लॉन्ग हो जाए, तो एक तो ये लॉन्ग हो गया, ऊपर से ये लॉन्ग पहले से था, जेड का रेफरेंस टाइप पहले से लॉन्ग है और इसका रेफरेंस टाइप पहले, अगर मैं इसको लॉन्ग बदल दूं, लॉन्ग में बदल दूं, इंट से, इंट से लॉन्ग में बदल दूं, किसका, इस एक्स variable का रेफरेंस टाइप और इसका जेड का पहले से है ही, तो दोनों बराबर हो जाएगा, तब तो आ जाएगा ना, तब तो सेकंड नम में फर्स्ट नम की वैल्यू आ जाएगी। जी बिल्कुल ऐसा हम कर सकते हैं। तो वो करने के लिए आपको एक लाइन का कोड चलाना पड़ेगा, ऐसे डॉट लिख के ऑब्जेक्ट पर, ऑब्जेक्ट, ठीक है, ऐसे लिखते हैं कि भाई ऑब्जेक्ट या variable, ठीक है, जो भी ऑब्जेक्ट होगा तो जो ऑब्जेक्ट है डॉट डॉट लगाना पड़ता है और फंक्शन का नाम, ठीक है, ऐसे करके फंक्शन का नाम, ये फंक्शन ऐसे करते हैं और इसको पे कॉल कर देते हैं एक फंक्शन, ठीक है, जिससे वो काम आपका खुद से कर देगा, ठीक है, पहले से कोड लिखा हुआ है, हमको नहीं करना पड़ेगा। तो उसके लिए कि ये वैर सेकेंड नम लॉन्ग, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। हमको क्या चाहिए, हमको फर्स्ट नम को किस में बदलना है। फर्स्ट नम के पास अभी किसका ऑब्जेक्ट है, इस 120 इंट का, इंट टाइप का ऑब्जेक्ट। तो क्या अगर मैं इस पर डॉट लगाता हूँ, इंट भी क्या है, ठीक है, इंट, इंट एक क्लास है। पहले तो इंट एक क्लास है, जो मैंने आपको पहले भी बताया कि इंट एक क्लास है, मतलब एक अलग से फाइल है जहाँ पे काफ़ी सारा ऑलरेडी कोड स्टोर है इंटीजर को स्टोर करवाने के लिए हमारे प्रोग्राम में। और जब एक क्लास है तो क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनता है, मतलब इंस्टेंस बनता है, मतलब एक मेमोरी में उसको जगह मिल जाता है, ठीक है, वो जिंदा हो जाता है, मतलब सोया हुआ रहता है वो उठ जाता है काम करने के लिए जब ऑब्जेक्ट बनता है। तो ये मैंने आपको पहले भी बताया, ध्यान से समझिए। तो जब ऑब्जेक्ट बनता है एक क्लास का, तो उस ऑब्जेक्ट के पास तीन चीजें होती हैं। A object has three things. Object के पास तीन चीजें होती हैं, ऑब्जेक्ट के पास तीन चीजें होती हैं। क्या, कितनी चीजें होती हैं? तीन चीजें। ऑब्जेक्ट हैज थ्री थिंग्स, ठीक है। और ऑब्जेक्ट क्या होता है? तो क्लास है, वो सोया हुआ है। क्लास क्या है? एक अलग फाइल है जहां पर कोडिंग की गई है हमारे और आपके काम के लिए, ठीक है। kotlin वालों ने कर रखी है, जावा वालों ने कर रखी है। उस क्लास का एक ऑब्जेक्ट बन जाता है, मेमोरी में वो क्लास लोड हो गया, मतलब ऐसा समझिए लोड हो गया, एक इंस्टांस बन गया। आप सोए हुए थे, आप जग गए, अब आप काम कर सकते हो। क्लास सोया हुआ था, ऑब्जेक्ट बना तो जग गया, जग गया तो भाई वो काम कर सकता है। तो ऑब्जेक्ट के पास तीन चीज़ें होती हैं। जिस तरीके से हमारे पास एक पर्सन के पास, मान लीजिए आपका नाम राहुल है, तो राहुल के पास उसका नाम है, एक उसकी आइडेंटिटी हुई, ठीक है, आइडेंटिटी उसकी पहचान कि उसका नाम राहुल है, उसका फेस ऐसा होगा। दूसरा उसका कुछ फंक प्रॉपर्टी होगा, ठीक है, प्रॉपर्टी या स्टेट होगा, मतलब कि भाई वो काफ़ी अच्छा दिखता होगा, वो वो काफ़ी मेहनती होगा, वो काफ़ी ऑनेस्ट पर्सन होगा, ठीक है, उसका प्रॉपर्टी हो गया। तीसरा उसके पास बिहेवियर होगा, वो चल रहा होगा, वो खेल रहा होगा, वो खा रहा होगा, वो खाता होगा, वो पीता होगा, वो कुछ भी कर रहा होगा अपने हाथ से, ठीक है, अपने पैर से, अपने बॉडी से वो काम कर रहा होगा, कुछ वो बिहेव कर रहा होगा, कुछ एक्टिविटी में वो इंडल्ज होगा, उसके पास बिहेवियर होगा। तो तीन चीज़ें हुई। तो राहुल के पास क्या क्या हुई? एक एक क्या क्या हुआ? पहला उसका आइडेंटिटी है ना, आइडेंटिटी। दूसरा राहुल के पास क्या हुआ? उसका प्रॉपर्टी, कि वो दिखने में कैसा है, सुंदर है, नहीं है, बदसूरत है, क्या है, सब कुछ, ठीक है, वो डिसऑनेस्ट पर्सन है कि अच्छा पर्सन है, ठीक है। और तीसरा उसके पास क्या है? बिहेवियर, कि वो खाएगा, खेलेगा, कूदेगा, इधर घूमने जाएगा, उधर ये करेगा, वॉलीबॉल खेलेगा, क्रिकेट खेलेगा, कुछ भी करेगा। तो ये तीन चीज़ें हुई किसके पास? राहुल के पास। तो ऑब्जेक्ट के पास भी यही तीन चीज़ें होती हैं। तो राहुल को हम ऑब्जेक्ट बोल देते हैं कि जागा हुआ राहुल, सोया हुआ राहुल खाली क्लास है, ऐसा समझिए, ठीक है। और जागा हुआ राहुल उस क्लास का ऑब्जेक्ट हो गया, अब वो खेल सकता है, वो काम कर सकता है, वो कुछ भी कर सकता है।
ठीक है। तो एन ऑब्जेक्ट हैज, ए ऑब्जेक्ट या एन ऑब्जेक्ट या सब, ठीक है, an object has three things, है ना, थ्री थिंग्स। वो क्या क्या चीज़ें हो गई, तो वो चीज़ें यही हो गई कि एक आइडेंटिटी, एक प्रॉपर्टी, एक बिहेवियर। तो आइडेंटिटी की बात अगर आप लिखो तो एक रेफरेंस आईडी होता है, जिस तरीके से आपको आइडेंटिटी के लिए क्लास में, कोचिंग में, इंस्टीट्यूट में एक रोल नंबर दिया जाता है, उसी तरीके से मेमोरी में जहां पर वो लोड हो जाता है, जहां पर वो स्टोर हो जाता है ऑब्जेक्ट, उसके पास एक एड्रेस होता है, किसका, रेफरेंस का एड्रेस होता है, उसी को जो उसको रेफर कर रहा होता है, ठीक है। और यही रेफरेंस आईडी, यही रेफरेंस आईडी इस फर्स्ट नेम के पास जो variable का नाम है, जो मैंने आपको इस तरीके से डायग्राम में दिखाया है हमेशा हर जगह, ठीक है, कि ये वाला देखो, ये जो रेफरेंस होता है, ठीक है, ये, ये रेफरेंस जो आर ई एफ मैंने लिखा है, यही रेफरेंस आईडी जो है ये इसके ऑब्जेक्ट को रेफर कर रही होती है, ठीक है। ये रेफरेंस आईडी जो है एक रेफरेंस आईडी होता है जो इस ऑब्जेक्ट को रेफर कर रहा होता है, और यही रेफरेंस आईडी कहाँ होता है, इस एक्स नाम के variable के पास, वाई नाम के variable के पास, और जितना भी variable बनाते हो उन सबके पास अपना अपना एक रेफरेंस आईडी होता है जब ऑब्जेक्ट बन जाता है तो, ठीक है। तो वही, अ, रेफरेंस से सब कुछ पहचाना जाता है, ठीक है। तो वो हो गया एक आइडेंटिटी। दूसरा उसका प्रॉपर्टी होता है कि इसके पास कुछ डेटा है क्या, जी हाँ देखिए तो इसके पास कुछ डेटा है कि नहीं है। इस x नाम के variable के पास पांच इंट स्टोर है, है ना, var x equal to five, यहाँ देखो var x equal to five, तो x के पास पाँच है, इसका मतलब इसके पास एक डेटा है, है ना। तो ये प्रॉपर्टी हुई, डेटा या प्रॉपर्टी वही उसी में आएगा प्रॉपर्टीज में, ठीक है। अब दूसरा, ये तीसरा चीज़ है बिहेवियर, ये कैसे बिहेव करेगा, तो मान लीजिए क्या पाँच में ऐड कर सकता है, ठीक है, पाँच में प्लस टेन हो सकता है, मतलब ये पाँच तैयार है क्या करने के लिए, ऐड हो जाने के लिए, किसी के साथ डिवाइड हो जाने के लिए, किसी के साथ मल्टीप्लाई हो जाने के लिए, किसी के साथ सब्ट्रैक्ट हो जाने के लिए, इस पर कुछ हम फंक्शन परफॉर्म कर सकते हैं, ये कुछ काम कर सकता है। पाँच ऐसे बैठा नहीं रहेगा, पाँच किसी में जुड़ सकता है, किसी में घट सकता है, किसी से मल्टीप्लाई हो सकता है, किसी से डिवाइड हो सकता है। तो ये जो फाइव है, अब समझिए ये जो फाइव है, ठीक है, एक, एक तरीके से ऑब्जेक्ट ही है इंट टाइप का, और इसका रेफरेंस एक्स variable में स्टोर है, हमने ये समझा था, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको हमको लॉन्ग में बदलना है, किस लिए, ताकि z जो पहले से लॉन्ग में है, z जो पहले से लॉन्ग में है और x जो अब लॉन्ग में हो जाएगा इंट के बाद, इसको कन्वर्ट कर देंगे लॉन्ग में, तो दोनों का कंपैटिबिलिटी बन जाएगा, है ना, दोनों एक तरीके का हो जाएगा, ये x भी लॉन्ग टाइप का हो जाएगा, है ना, और ये z भी लॉन्ग टाइप का हो जाएगा। तो इस z में हम x की वैल्यू डाल सकते हैं, x में हम z की वैल्यू डाल सकते हैं, ऐसा कर सकते हैं। उसके लिए मैंने बताया आपको कि फंक्शन यूज करेंगे, है ना। अब ये ऑब्जेक्ट वाला तो आपको समझ में आया ना, जो मैंने आपको बताया कि ऑब्जेक्ट के पास कितनी चीज़ें होती हैं, तो बिहेवियर, तो यही बिहेवियर जो हुआ फंक्शन है, किसके पास, किसके पास फंक्शन है, हर एक, हर एक ऑब्जेक्ट के पास होता है, ठीक है।
तो फर्स्ट नम इसके पास ऑब्जेक्ट का रेफरेंस है, ठीक है, मतलब अंकित अगर मेरा नाम है और आप मुझे codewithankit कहते हैं तो codewithankit किसको रेफर कर रहा है, अंकित को। तो 120 इंट 120 वैल्यू एक इंटीजर टाइप का है, मतलब फर्स्ट नाम के पास, फर्स्ट नाम के पास रेफरेंस है 120 का, है ना, इस 120 की वैल्यू का यहाँ पे इंट का ऑब्जेक्ट का एक रेफरेंस है। तो ऑब्जेक्ट के पास बिहेवियर होता है, प्रॉपर्टी मैंने बताया प्रॉपर्टी 120 हो गया, और आइडेंटिटी इसका कुछ हिडन एक रेफरेंस आईडी होगा जो आपको यहाँ पे नहीं दिखेगा, वो तो रैम में अपना सब कुछ वो काम कर रहा होता है थ्रेड्स और प्रोसेसेस पे। बिहेवियर जो हो गया, बिहेवियर आप इसको डॉट लगा के देखिए, इसमें बिहेवियर दिखेंगे आपको। देखिए ये सब बिहेवियर हुए इसके, जितने डॉट लगा के आप देख रहे हो यहाँ पे डॉट लिखिए सारा बिहेवियर आ जाएगा। अब इससे आप कुछ भी काम करवा सकते हो। तो मैं, मैं चाहता हूँ कि फर्स्ट नम जो हमारा इंट टाइप का है उसको लॉन्ग में कन्वर्ट कर दूं। तो इसके पास एक बिहेवियर है जिसका नाम है toLong, एक फंक्शन है जिसके पास है जिसका नाम है toLong. तो ये एक variable को toLong जब आप लिखोगे तो लॉन्ग टाइप में कन्वर्ट कर देगा। मतलब कि अब क्या होगा, ये जो रेफरेंस था आपका इंट टाइप का, ठीक है, ये इंट टाइप का जब आप इस पर चलाओगे, ये मेथड चलाओगे, ये वाला फंक्शन कॉल करोगे किस पर, इस ऑब्जेक्ट पर, क्योंकि ऑब्जेक्ट के पास तीन चीज़ें होती हैं, तो बिहेवियर, बिहेवियर का मतलब सिंपल सा फंक्शन और मेथड जो भी आपके हुए। तो यहाँ पर जब आप, आप चला रहे हो मेथड में, ठीक है, एक आप जब मेथड चला रहे हो toLong नाम का, तो ये क्या कर दे रहा है, ये एक नया ऑब्जेक्ट बनाता है लॉन्ग टाइप का, ठीक है। ये बोलता है चलो एक मेमोरी में नया टाइप का एक लॉन्ग का ऑब्जेक्ट बना दो जिसमें वैल्यू जो है पाँच स्टोर कर दो, ठीक है, और आराम से जेड में अब भी अब वैल्यू जो है वो पाँच स्टोर हो गया, ठीक है। तो toLong मतलब toLong यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ नया ऑब्जेक्ट बनाएगा, ठीक है, बाकी जेड में जो रेफरेंस है वो तो डाला जाएगा, है ना। तो अब जो इंट से यहाँ से इसका रिश्ता टूट गया और यहाँ पे जाके जुड़ गया, ठीक है। तो ये इस जेड में भी क्या हो गई, मतलब ये प-, अलग है, इसको सिनेरियो का आप अलग समझो कि ये तो पाँच तो ऑलरेडी स्टोर है ही, ठीक है। जब toLong हुआ तो लॉन्ग में कन्वर्ट हो गया, ठीक है, इंट से। अब लॉन्ग में कन्वर्ट हो गया तो जाके स्टोर हो गया, दोनों लॉन्ग हो गए, ये भी लॉन्ग टाइप का हो गया, ये भी लॉन्ग टाइप का हो गया। अब समझ में आया आपको? I hope आपको समझ में आ रहा होगा। तो ये जब लॉन्ग है तो first num dot toLong हमने लिखा। अब अगर आप यहाँ पे प्रिंट कर देंगे सेकंड नम को, ठीक है, तो लीजिए प्रिंट कीजिए, रन कीजिए, आपको प्रिंट होके आंसर मिल जाएगा, ठीक है, 120। ओके, ये इंट था, हमने इसको यहाँ पे लॉन्ग बना दिया। तो I hope कि आप, आप समझ पा रहे होंगे कि लॉन्ग हमने कैसे बनाया। ये देखिए 120, ठीक है, ये 120। इसी तरीके से अगर आपको toShort है, शॉर्ट में बदलने के लिए, टू बाइट है, बाइट में बदलने के लिए सिमिलरली, है ना, और ऐसी इसी तरीके से करके आपके पास टू डबल है, डबल में बदल देगा, टू फ्लोट है जो फ्लोट में बदल देगा, है ना। तो इस तरीके से फंक्शंस होते हैं जो ऑलरेडी कोड लिखे हुए होते हैं, हम उनको अभी फंक्शन बोल दे रहे हैं, जो हम हमारा काम जो आसान कर देते हैं, वो हम अपना भी लिखेंगे खुद से भी, वो मैं उप्स पढ़ाऊँगा तो बताऊँगा। तो ये फंक्शन ऑलरेडी अवेलेबल है, है ना।
ऑब्जेक्ट के पास, तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं कुछ भी। ओके, ये लॉन्ग का मैंने आपको बताया। जैसे फॉर सपोज कि आपको वेर, ठीक है, के, इस के में हमने रखा एक वेरी, एक अभी तो इंट है, है ना, तो इंट है ट्वेंटी। ओके, लीजिए अगर आप इसको साउट कर देते हैं, ठीक है, साउट के, तो अभी तो ट्वेंटी आएगा, है ट्वेंटी थ्री आएगा, ठीक है। अगर आप इसमें के डॉट लिख देते हैं toShort, ठीक है, अब ऐसा मैं कर सकता हूँ ना, नीचे ऊपर लिखे ऊपर नीचे, उससे कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, तो ये शॉर्ट टाइप में बदल गया, ठीक है। तो अब ये जो काम करेगा, ये के का वैल्यू जो हो गया वो शॉर्ट हो गया। ओके, समझ रहे हो, के डॉट toShort. तो ये आपको समझना जो है वो इम्पॉर्टेंट है, समझ रहे हो। मतलब कि अगर आप इसको बाइट टाइप में होल्ड करोगे, मतलब मान लीजिए कि ये के डॉट toShort जो है ये क्या है, ये शॉर्ट टाइप का ऑब्जेक्ट है इसके पास, है ना, ये शॉर्ट हो गया, शॉर्ट हो गया। यहाँ पे क्या था, इंट था, इंट था। मैंने एक और variable ऐसे बनाया, मान लीजिए कि मैं एक और variable बनाता हूँ वी ए आर आई नाम का। इस आई में अभी क्या है, ये इंट टाइप का है, अभी ये इंट टाइप का है, है ना। अभी यहाँ पे अगर मैं लिखूँ तो ये इंट टाइप का है आई, और इस इंट में अभी हम कुछ भी इंटीजर ऐसे लिख सकते हैं। लेकिन अगर मैं इसमें के पास करना चाहूँ तो क्या पास होएगा, बिल्कुल पास होएगा, क्योंकि छोटे से बड़ा में तो आप पास कर सकते हो, ठीक है, छोटे से बड़ा में आप पास कर सकते हो। लेकिन अगर मैं इस आई में लिख दूँ बाइट, ठीक है, या बाइट लिख दूँ ऐसे करके, ओके लीजिए, आई जो हो गया बाइट टाइप का हो गया। अब इसमें देखिए के स्टोर नहीं होगा, एरर आने लगा, देखिए अंडरलाइन आ गया, क्योंकि बाइट शॉर्ट से छोटा है और शॉर्ट से छोटे वाले में वैल्यू कैसे स्टोर होगा, राइट। तो अब यहाँ पर दिक्कत हो गई आपको, ठीक है, यहाँ स्टोर करने में, समझ गया। तो ये इस तरीके से स्टोर जो है वो नहीं होगा। अब यही कोड को आप यहाँ भी लिख सकते हो ऐसे करके, भैर, ठीक है, भैर जे इक्वल टू, मैंने उसको नीचे बस लिख दिया, ठीक है। तो जे को बना दो बाइट, बाइट, ठीक है, byte equal to K dot toShort. तो ये देखो तो मैंने बाइट यहाँ पे लिखा है, जे बाइट है और ये शॉर्ट हो, toShort जो है के हो गया शॉर्ट टाइप का, तो कैसे दिक्कत हो गई। तो आई को भी आप शॉर्ट बना दो, तो जब मैं आई को शॉर्ट बना दूंगा तो देखिए टू के डॉट toShort जो है वो स्टोर कर लिया, कंपेटिबिलिटी सेम हो गई। तो डेटा टाइप को सेम करना है आपको, ये समझिए कि जब ऐसा आपको एरर आएगा कंपेटिबल नहीं है या आ, कुछ स्ट्रिंग टाइप का था और आपने इंट दे दिया, इंट टाइप का था तो स्ट्रिंग दे दिया, तो ये सब समझने की चीज़ें हैं। जब आप डेवलपमेंट में जाओगे तो ये सब चीज़ें वहीं पर काम देंगी। ये सब चीज़ें आपको अभी लग रहा होगा कि कितना टाइम टेकिंग है, कितना बोरिंग हो रहा है, पर यकीन मानो यही सब चीज़ें जो हैं एक डेवलपर को बहुत सारी चीज़ों से पहले ही बचा देता है, बहुत सारी गलतियों से पहले बचाता है, आपका टाइम सेव होगा प्रोजेक्ट डेवलपमेंट में, आपका बहुत सारी चीज़ें हो जाती है अच्छे, ठीक है। सो I hope कि आप ये कन्वर्जन समझे होंगे। अगर आपको इसी तरीके से to long, to double, to float में चेंज करना है तो आप इस तरीके से चेंज कर सकते हैं और आप खुद भी देख सकते हैं चेंज करके। ओके, तो यहाँ देखिए मैंने ऑलरेडी यहाँ पर लिख भी रखा है कि क्या क्या मेथड्स हैं जो बदलते हैं। नीचे अगर आप जाओगे नोट्स में ठीक है। सिमिलरली वो यहाँ पर to float to int to double यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। और ये वही सब चीज़ें हैं जो मैंने आपको बताया, बस नोट्स में लिखा हुआ है तो नोट्स आपको मिलेगा तो आप पढ़ लेना। अब बात करते हैं थोड़ा सा हम अरेज की, ठीक है। अरे अरेज, ठीक है। अरे क्या होता है, देखो अरे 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 यार कहाँ जा रहा है रे, ये वाला अरे नहीं, डेटा स्ट्रक्चर वाला अरे। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में जब आप डेटा स्टोर करते हो तो ये मेमोरी में स्टोर होता है, आपका मेमोरी जो होता है उस एरिया में रिजर्व हो जाता है जाके मेमोरी में। तो मेमोरी में जब रिजर्व होता है तो अरे का एक, अरे का एक ऑब्जेक्ट बनेगा ना, मतलब मान लीजिए कि अरे भी एक डेटा स्ट्रक्चर है। डेटा स्ट्रक्चर कहने का मतलब कि आपके डेटा को वो संभाल के रखेगा, स्ट्रक्चरल मैनर में अच्छे से संभाल के रख रहा है, ठीक है। जिस तरीके से variable आपका डेटा रख रहा था उसी तरीके से अरे भी एक कंटेनर है जो आपके डेटा को संभाल के रख रहा है। लेकिन अरे क्या है कि भाई ये ढेर सारे डेटा को एक सिंगल variable में स्टोर कर सकता है। अरे ऐसा क्या होता है भाई, कंफ्यूजिंग हो रहा है क्या, है ना, आपको लग रहा होगा। अरे क्या, जैसे मान लीजिए एक variable एक डेटा स्टोर करेगा। अरे फॉर एग्जाम्पल यार मैं अगर कहूँ आपसे अरेज का एक मैं बना देता हूँ new Java, sorry not Java class, Kotlin class यार, ठीक है, अरे डेमो। और इस अरे डेमो में अपन लिखते हैं फंक्शन, है ना, ऑलरेडी मेन लिख देता हूँ मैं, आ जाएगा फंक्शन, ठीक है। अगर आप यहाँ पे बनाएं variable ए और इसमें अगर आप एक वैल्यू डालिएगा तो सही है, है ना, लीजिए कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दूसरा वैल्यू डालिएगा कॉमा देके, कॉमा देके क्या आप इसमें 120 एक और वैल्यू डाल सकते हैं क्या? लीजिए एरर आ गया, यहीं पे एरर आ गया, आपका इंटेलिजे आइडिया बता दिया। और आप साउट भी करेंगे ए को तो देखिए आपको एरर मिलेगा ही मिलेगा। तो ये प्रॉब्लम है, है ना। तो मान लीजिए कि जब सेम टाइप का डेटा है, ऐसा समझिए कि आप, आप गए कहाँ, आप गए, आपको जाना है मार्केट, मम्मी ने बोला कि भाई ग्रोसरी लेके आओ, सामान लेके आओ, सब्जी लेके आओ, ठीक है। देखिए एरर आ रहा है और यहाँ पे आप ये लगा सकते हैं एक्सप्रेशन में। और मान लीजिए कि आपके मम्मी ने बोला कि जाओ सामान लेके आओ, सब्जी लेके आओ, ठीक है। तो जब सब्जी लाने आप जाओगे तब आप क्या कर रहे होगे वहाँ पे काम, बताओ। तो वहाँ पे सबसे पहले आप मान लीजिए ढेर सारा सब्जी, तो इसको एक पेज में लिख लोगे, या ऐसा करते होगे एक सब्जी के लिए आप अलग पेज, दूसरे सब्जी के लिए अलग पेज, तीसरे सब्जी के लिए अलग पेज, चौथे सब्जी के लिए अलग पेज, ऐसा करते हो, या एक ही पेज में सारा सब्जी लिख लेते हो, ऐसा करते हो ना, एक ही पेज में सारा सब्जी आपने लिख लिया, सब्जी का नाम लिख लिया, सामान का लिस्ट एक बना लिया और चलेगा। तो ठीक उसी तरीके से मान लीजिए कि आपको भी ऐसा करना है अब, है ना, कि भाई आपको ऐसा ज़रूरत पड़ गया कि डेटा जो है variable में स्टोर हो, हो रहा है, लेकिन अब हमको ऐसा ज़रूरत पड़ गया कि ढेर सारा सेम काइंड ऑफ डेटा है, एक ही तरह का डेटा है, होमोजीनियस डेटा है। होमोजीनियस का मतलब सेम तरह का है ना, सेम डेटा टाइप का। एक इंटीजर है, मतलब मान लीजिए कि एक से लेके दस हमको ऐसा स्टोर करना है इंटीजर, तो वन से लेके दस स्टोर करना है। तो एक तरीका ये है कि मैं एक variable बनाऊं, फर्स्ट num, second num, third num, fourth num, n num, ऐसे करके भाई दस variable बना लूँ, है ना, A var B var C var D var X var Y var Z, ऐसे करके। तो ढेर सारा variable का मतलब क्या, मेमोरी में ढेर सारा एरिया। तो वैसे हमको काम नहीं करना है, हमको ऐसा सॉफ्टवेयर बनाना होता है, ऐसा प्रोग्राम लिखना होता है ताकि कम से कम मेमोरी यूज करे और ज़्यादा से ज़्यादा एफिशिएंसी प्रोवाइड करके दे, ज़्यादा से ज़्यादा फीचर्स प्रोवाइड करके दे। तो वहीं पर आपका अरेज बहुत ज़्यादा काम आता है कि अरे में आप होमोजीनियस एक काइंड ऑफ डेटा अगर इंटीजर स्टोर करना है तो आप इंटीजर का एक अरे बना लीजिए। और अरे बनाने से क्या होगा, जिस तरीके से variable बनाते थे तो एक कंटेनर जैसा था, तो अरे बनाने से होगा कुछ नहीं, जब तक अरे को आप इनिशियलाइज नहीं करोगे तब तक कुछ नहीं होगा। आपने मतलब कि अरे में कुछ वैल्यू डाला तो अरे का एक ऑब्जेक्ट बन जाएगा उस टाइप का और ढेर सारा डेटा जो है स्टोर हो जाएगा। तो आपको अरे बनाना है, है ना। अब मान लीजिए आपको वही लिखना था, ठीक है, वेर मान लीजिए फल का नाम लिखना है ढेर सारा, तो मैं क्या ऐसे लिखूं क्या, फ्रूट वन, ठीक है, fruit equal to fruit one equal to mango, है ना, mango, var fruit two equal to. तो ऐसे करने से बताइए तो मेरा कितना टाइम लगेगा। अगर दस है तो लिख ले रहा हूँ, सौ रहेगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, हज़ार रहेगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। और मैं variable क्यों बनाऊंगा, क्योंकि variable बनाऊंगा तो भाई ये ज़्यादा आपका डेटा लेगा, मेमोरी लेगा, ज़्यादा मेमोरी रिजर्व करेगा, तो ज़्यादा मेमोरी हमको नहीं देना है, फालतू का वेस्टेज है, हमको वेस्ट वेस्ट नहीं करना पड़ता है मेमोरी को, हम अच्छे से उसको प्रोग्राम को बनाएंगे। तो वहाँ पर आप अरे बना सकते हैं और अरे में आप एक ही variable में नाम एक ही रहेगा, ठीक है, उसमें ढेर सारा जो है आप वैल्यू है वो स्टोर कर सकते हैं और उस वैल्यू को आप एलिमेंट्स बोल सकते हैं कि वो एलिमेंट्स होते हैं उस अरे का, ठीक है। <coughs> सॉरी, तो अरे में आप, अच्छा देखिए, इस इसके पास, इस फ्रूट वन के पास इस मैंगो का एक, मैंगो एक स्ट्रिंग टाइप का है, ठीक है, तो स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट जिसका वैल्यू मैंगो होगा उसका रेफरेंस इसके पास है, है ना, समझ रहे हैं। इसके पास भाई अगर मैं आपको फिर से समझाऊं, अभी क्या है, यहाँ पे थोड़ा समझाता हूँ आपको कि भैर है, ठीक है, एक फ्रूट है जिसका नाम variable है, राइट। तो मान लीजिए कि वो एक डब्बा है variable, या कप है, जो मैंने आपको ऑलरेडी बताया है कि आप ऐसा समझिए कप के हिसाब से तो ज़्यादा समझ में आएगा, राइट, ठीक है। ये कप है और इसके अं, इसके अंदर क्या है, ये कप का नाम क्या है, कप का नाम है फ्रूट, है ना, फ्रूट, ठीक है। अब इस कप का नाम जब फ्रूट है और बगल में क्या है, फ्रूट का एक ऑब्जेक्ट है स्ट्रिंग टाइप का, ठीक है, ये ऑब्जेक्ट है भाई, ये ऑब्जेक्ट है, मैं इसे लाइन खींच दे रहा हूँ, है ना, ये ऑब्जेक्ट है और यहाँ पर क्या वैल्यू है ऑब्जेक्ट की, तो ऑब्जेक्ट का वैल्यू मैंगो है, है ना, ऑब्जेक्ट का वैल्यू जो है वो मैंगो है। तो ध्यान से समझिए कि इस फ्रूट के पास रेफरेंस है, ये सेम मैंगो नहीं है, है ना, पूरा मैंगो ही इसके पास नहीं है, इसका एक आईडी होगा, रेफरेंस आईडी इसके पास, जो इसके पास है, है ना। तो इसके पास क्या है, रेफरेंस है। ओके, किसका रेफरेंस है, इस मैंगो का, ठीक है, इस मैंगो का ऑब्जेक्ट का, ऐसे करके रेफरेंस है इसके पास। तो यही है बात कि भाई जब ऐसा है, एक है, राइट, अगर 10 रहता तो 10 रेफरेंस ऐसे क्रिएट होता, अगर आप 10 फ्रूट बनाओगे तो 10 रेफरेंस ऐसा क्रिएट होगा और मेमोरी में जगह ज़्यादा लेगा, है ना। एक और फ्रूट बनाओगे तो ऐसा ये पूरा आएगा ना, इतना पूरा प्रोसेस ऐसे, ये एक और ऐसे बनेगा, राइट, फिर एक और बनेगा, तो ये ज़्यादा मेमोरी में एरिया लेगा। तो आपको ऐसा नहीं करना है, ठीक है, ये डब्बा ज़्यादा बना रहे हो, ये मेमोरी की वेस्टेज हो जाएगी अगर मैंगो के नाम यहाँ पे खाली चेंज कर देना, समझ जाओ, ठीक है। तो वहीं पर होमोजीनियस जब आपको एक डेटा टाइप का ऑब्जेक्ट, एक डेटा टाइप का डेटा ढेर सारा स्टोर करना है तो हम अरे यूज करेंगे, ओके। और अरे ऐसा आप बोल भी सकते हो collection of homogeneous data, array is a collection of homogeneous data, okay, that contains only the same type of data, ऐसा भी आप बोल सकते हो, कुछ भी ऐसे बोल सकते हो, ठीक है। तो मान लीजिए मैंने अब अरे को डिक्लेयर कैसे करेंगे, ठीक है, डिक्लेयरिंग या क्रिएटिंग एन अरे, है ना, क्रिएटिंग एन अरे। अरे बनाने के लिए kotlin में देखिए कैसे बनाएंगे, हर प्रोग्राम में अपना अपना अलग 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 सिंटैक्स होता है। तो अरे बनाने के लिए हम क्या स्टोर कर रहे होंगे, वैर लिखेंगे, जिस तरीके से variable बनाएंगे, एक variable, क्योंकि अरे में एक variable होता है और उसी variable में सारा डेटा स्टोर होता है, उसी variable के नाम में, ठीक है। तो वहाँ पर हम क्या लिखेंगे, फ्रूट्स, मान लीजिए हमने लिख दिया फ्रूट्स, ठीक है, ढेर सारा फ्रूट्स है, इक्वल टू देंगे, लिखेंगे अरे ऑफ। तो ढेर सारा फ्रूट्स के लिए हमने क्या किया, अरे ऑफ मैंगो, ऐसे मैं लिखता हूँ मैंगो के बाद यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ग्रेप्स, उसके बाद मैं यहाँ क्या लिख दूंगा, यहाँ मैं लिखना चाहूँगा और पोमेग्रेनेट, ठीक है, और क्या आप लिख सकते हैं, गुआवा, है ना, गुआवा। तो ये देखिए ये एक अरे बन गया। अब इसी में स्टोर हो गया, इस फ्रूट्स में ही सबका एक एक रेफरेंस जो है, सब एक एक ऑब्जेक्ट बनेगा स्ट्रिंग का, है ना। अब ये सारा ऑब्जेक्ट आपका कहाँ चला गया, इस फ्रूट्स वाले variable में, ठीक है, सबके पास इसका रेफरेंस है। तो अगर, ठीक है, ये पहले समझिए कि जैसे मान लीजिए आपको एक आ, कहीं चाय ले जाना है, ठीक है, चाय पाँच कप है, तो उस कप में आप कैसे ले जाओगे, ठीक है, पाँच कप है तो आप एक ट्रे लाओगे, है ना। मान लीजिए आपने ऐसे ट्रे लाया, ओके, ये एक ट्रे है। अब इस ट्रे पर आप पांच कप रख दोगे, जो भी कप है आपका, मान लेट सपोज एक पाँच, एक कप ऐसे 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 करके सारा कप रख दोगे, ठीक है, और एक एक कप को उठा के दोगे, है ना। ये कप उठाओगे, फिर ये उठाओगे, फिर ये उठाओगे, ये उठाओगे, और सारे मेहमान को एक एक करके कप आप दे दोगे, ठीक है। तो ये ट्रे जो है आपका, ये वाला ट्रे, ये वाला ट्रे क्या हो गया, ये फ्रूट्स हो गया अभी के लिए। हम ये समझते हैं कि ये जो ट्रे है ये फ्रूट्स है, जो ट्रे जैसा बिहेव कर रहा है, सारे फ्रूट्स को, सारे कप को होल्ड करके रख रहा है। और ये एक एक कप क्या हो गया, एक मैंगो हो गया, एक गवावा हो गया, एक पोमेग्रेनेट हो गया, एक ग्रेप्स हो गया, एक बनाना हो गया, जो भी आपका नाम है, ठीक है, यहाँ पे दिया हुआ। इन सब का ये जो अभी रेफरेंस है, है ना, इसका एक अलग ऑब्जेक्ट ऐसे बना स्ट्रिंग टाइप का, जहाँ पे बनाना स्टोर हो गया, इसका गवावा का बना, इसका कौन सा वैल्यू, एक पोमेग्रेनेट का, ग्रेप्स का, एक मैंगो का, ऐसे पांच ऑब्जेक्ट बना, पांचों का रेफरेंस यहाँ आ गया, स्टोर हो गया, ठीक है, और ये ट्रे में रखा गया। ट्रे क्या है, फ्रूट्स है, ठीक है। तो उसी तरीके से हमने इसको अभी देखा है, समझा है, राइट। तो ये एक अरे हो गया, इसमें ढेर सारा हमने रख दिया। अब ध्यान से समझिए ये कि ये होमोजेनियस डेटा जो है वो रख रहा है, मतलब इसके पास अगर इन, अभी सिर्फ और सिर्फ क्या है, इसके पास स्ट्रिंग है। अगर मैं यहाँ पे 45 ऐसे लिख दूँ तो देखो ये क्या रख लिया, इस 45 के ये जो है यहाँ पर इंट भी रख लिया, ठीक है, इंट भी अभी रख लिया। अभी एक्सप्लिसिट नहीं है, लेकिन हम अभी क्या कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ यही देख रहे हैं कि सिर्फ ये स्ट्रिंग टाइप का डेटा होल्ड किया है अभी फिलहाल के लिए अरे में। अब इसको एक्सेस करना है, ठीक है, accessing, accessing the array, accessing array, ठीक है। मतलब कि इसको एक्सेस करना था, एक कप को आप उठा रहे थे, इस वाले कप को और दे दे रहे थे, फिर ये कप, फिर ये कप, फिर ये कप, तीसरा कप, ऐसे करके। तो आप इसको इसके index से कर सकते हैं, ठीक है। मतलब कि अरे में जो डेटा है वो मेमोरी में कुछ इस तरीके से स्टोर होता है, ठीक है। ये लीजिए, यहाँ स्टोर हुआ, फिर यहाँ, फिर इसके बगल में, फिर इसके बगल में, ठीक है, फिर इसके बगल में, ऐसे करके। और यहाँ पर इसका index होता है zero one two three four. Array का index जीरो से स्टार्ट होता है। यहाँ पे क्या है, मैंगो, ठीक है, फिर ग्रेप्स है, जी फॉर ग्रेप्स, मैं जी लिख दे रहा हूँ शॉर्ट में, पोमेग्रेनेट है, फिर क्या है, गुआवा है, ठीक है। तो मतलब जीरो से लेके तीन index तक ये भरा हुआ है और ये कंटिन्यूअस फॉर्म में होता है, मतलब एक के बाद एक, पहले मैंगो, फिर ग्रेप्स, फिर पोमेग्रेनेट, फिर गुआवा, ऐसे करके हमारा स्टोर हो गया। अब इसको एक्सेस करने के लिए, लाने के लिए, इसको उठाने के लिए, यहाँ से निकालने के लिए, इसको पीने के लिए, इसको खाने के लिए आपको कुछ काम करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि ऑब्जेक्ट होता है और ऑब्जेक्ट पर आप कुछ काम कर सकते हो, है ना। तो ये अरे का जो है एक ऑब्जेक्ट बन गया आपका, ठीक है। तो फ्रूट्स में अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, ठीक है। फ्रूट्स अगर मैं ऐसे लिखूं और इसमें स्मॉल ये बिग ब्रैकेट लगा दूं और इस ब्रैकेट पर index लिखता हूं, ये जीरो index है, ये वन index है, ये टू index है, ये थ्री index है।
तो मैं अगर यहाँ पर जीरो index लिख देता हूँ ऐसे करके ज़ीरो, ठीक है, और यहाँ पर अभी ये क्या हो गया, इसका मतलब ये हुआ कि फ्रूट्स जीरो का मतलब ये मैंगो को एक्सेस कर रहा हूँ मैं, यहाँ पर मैंगो का वैल्यू ला रहा हूँ। अगर आप इसको ऐसे प्रिंट कर दें, ठीक है, प्रिंट एल एन एल एन, और इस प्रिंट एल एन में फ्रूट्स जीरो रख दीजिएगा ऐसे करके, और इसको सेव कीजिए और इसको एक बार रन कीजिए, ठीक है, राइट क्लिक करके हम लोग रन करते हैं। तो जब आप रन करोगे तो देखना क्या मिलेगा आपको, ये मैंगो लिख के आएगा, ठीक है, मैंगो का वैल्यू आपको मिलेगा। लीजिए मैंगो मिल गया। उसी तरीके से ग्रेप्स को अगर आपको लाना है तो जीरो की जगह काउंटिंग जीरो से स्टार्ट करके आगे बढ़िए वन की तरफ, जीरो वन टू थ्री, तो वन, तो वन index किसका है, इसका index है, टू index इसका है, थ्री index इसका है। इस तरीके से आप array बना सकते हैं, ठीक है। लीजिए ग्रेप्स। अब उसी तरीके से आप array जो है, array वेयर, और मान लीजिए एक और array हमको बनाना है जिसका नाम हम क्या रखेंगे, जिस variable का नाम हम क्या रख देते हैं, ठीक है, जैसे कॉन्टैक्ट, ठीक है, डिटेल्स, ओके। लीजिए अब इसमें इक्वल टू करके array ऑफ, यहाँ array ऑफ में लिखेंगे, ठीक है, और यहाँ array ऑफ में हम लिख देते हैं क्या, जीरो वन टू, जो भी हमारा कॉन्टैक्ट है, डिटेल्स है, मतलब यहाँ पर मैं शॉर्ट लिख देता हूँ, ठीक है, one two three three four five five six seven seven eight nine. लीजिए ये कॉन्टैक्ट डिटेल्स है किसी का, ठीक है, जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन, ऐसे हम लोग समझने के लिए, ठीक है। अब इसको एक्सेस करना है तो क्या करेंगे, यहाँ पर हम लिखते हैं कॉन्टैक्ट डिटेल्स, array का नाम, array का नाम लिखने के बाद एक ब्रेसेस लगाएंगे, बिग ब्रैकेट, और बिग ब्रैकेट में index लिख देंगे जिसको भी हमको लाना होगा। ये फर्स्ट index हुआ, मतलब जीरो index हुआ, ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे थ्री लिखोगे तो क्या आउटपुट मिलेगा, जीरो वन टू थ्री, सात सौ नवासी, ठीक है। यहाँ ब्रैकेट आप मिक्स और आप इस तरीके से ही लिखें, ठीक है। यहाँ पर किसका नाम लिखना होगा आपको, ये array का नाम, ठीक है, जो आप एक्सेस करेंगे, और यहाँ पर index, जो भी index आप एक्सेस करने वाले हैं, ठीक है। और इसको हम एलिमेंट्स बोलेंगे कि array में एक सौ तेईस, एक सौ तीन सौ पैंतालीस, ये सब जो है वो एक एलिमेंट है। देखिए सात सौ नवासी आपको आंसर मिल गया, ठीक है, प्रिंट होके आ गया। तो ये आपका array है, जब आप ढेर सारा ऑब्जेक्ट बनाएंगे तो इस तरीके से रख कर सकेंगे। लेकिन अभी देखिए एक चीज़ और प्रॉब्लम ये है कि ये जो फ्रूट्स है ये अभी स्ट्रिंग टाइप का डेटा सारा ले रहा है ना, ये स्ट्रिंग है, डबल कोटेशन में सारा कुछ स्ट्रिंग होता है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ सिक्सटी सेवन, अगर मैं फिर से कॉमा लिख के लिख दूँ नाइन्टी, फिर से कॉमा लिख के लिख दूँ मैं one twenty, one twenty point five six F float, तो ये सारा डेटा स्टोर कर लेगा, ठीक है। अगर मैं इसके जगह अब देखो zero, zero one two three four five six, अगर मैं सिक्स लिखूं फ्रूट्स के सिक्स एलिमेंट को index ऐसे करूँ, ले आऊँ, एक्सेस करने का कोशिश करूँ, तो देखो क्या होगा कि ये जो सिक्स index है वो जो स्टोर है आ गया है ना, एक सौ बीस पॉइंट सड़सठ सिक्स सेवन। लेकिन ज़रा देखिए कि ये टाइप सिर्फ अभी नहीं है ना, यहाँ पे कुछ भी स्टोर हो जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे हेट्रोजीनियस डेटा जो है मतलब कि यहाँ पे अभी स्टोर हो जा रहा है कोई भी डेटा टाइप का। लेकिन जब आप इसको एक्सप्लिसिटली ऐसे बना देंगे, कहने का मतलब ये हुआ, अरे को एक्सप्लिसिटली बनाने के लिए देखिए क्या होता है, ये नीचे आइए, ये तो मैंने आपको अरे बनाने के लिए बताया, ये रेफरेंस मैंने समझाया किस तरीके से रेफरेंस है, ठीक है। Array is an object, the variable my array hold the reference to it. Array ये एक ऑब्जेक्ट है, इसका variable जो है ये ऑब्जेक्ट का रेफरेंस को होल्ड करता है, ये भी मैंने बताया, ठीक है। इस तरीके से देखिए एक्सेसिंग कर एक्सेस कर सकते हैं आप। और मुझे ये बताना था आपको कि भाई आप अरे में टाइप सेफ्टी कैसे कर सकते हैं, ठीक है, कि भाई फिक्स कर सकते हैं कि वही अरे होगा। तो देखिए वेर एरे आपको इस तरीके से लिखना है, यहाँ पे ऊपर में आइए वेर एरे, ये सेमी कॉलन लीजिए और अरे लिख दीजिए ये लाइन। अगर आप इस तरीके से लिखेंगे, फॉलो करेंगे, तो आपका जो है सिर्फ और सिर्फ फिक्स हो जाएगा डेटा टाइप की वही डेटा टाइप स्टोर होगा। लिखूंगा, ठीक है, और यहाँ पर लिखता हूँ बाइट, ठीक है, मैं बाइट क्लास का अरे बनाता हूँ, बाइट टाइप का, ओके, और कॉमा लगाऊंगा, फिर मैं लिखूंगा माई एरे, ठीक है, माई एरे का स्पेलिंग ऊपर गलत है तो वो एक्सेस आएगा नहीं, माई अरे कीजिए, माई अरे इक्वल टू, और यहाँ पर हम ऐसे लिखेंगे इसमें और सारा डेटा जो है यहाँ पे एक एक करके डाल देंगे, ओके, सॉरी यहाँ पे लिखेंगे अरे ऑफ, अरे ऑफ, और यहाँ सारा डेटा जो है आप डालेंगे one two comma three comma four comma five comma six, इस तरीके से, और यहाँ एंटर ले लेंगे। इस माई अरे में अब क्या हो गया, ये अरे आ गया किसका, सिर्फ और सिर्फ बाइट का। लेकिन अगर आप बाइट की जगह इंट शॉर्ट कुछ और डालेगा डालिएगा, जैसे मैं डालता हूँ देखो एरर आ जाएगा, आ गया ना एरर। तो यहाँ पर ये हो गया explicit type. इसको मैंने दो लाइन में लिखा है, आप इसको सेम लाइन में भी लिख सकते हैं, ओके। कहने का ये मतलब है कि इसको आप ये सेमी कॉलन हटाइए और इसी में लिख दीजिए इक्वल टू करके, ठीक है, और ये माई एरे हटा दीजिए, इक्वल टू अरे ऑफ, ये लीजिए इस तरीके से। तो ये हो गया एक्सप्लिसिट, ठीक है, explicit type, explicit type array, explicitly type array, ठीक है। Var my array, my array में किसका टाइप है, अरे है किसका, बाइट टाइप का, इस तरीके से, और इक्वल टू अरे ऑफ, जिस तरीके से अरे डिक्लेयर होता है जो हमने ऊपर देखा उस तरीके से हम अरे बना देंगे, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा। अब यहाँ पे कुछ भी आप दूसरा चीज़ एंटर करोगे, दूसरा डेटा टाइप डालोगे, मतलब मान लीजिए हमने करेक्टर डाला तो देखिए ये गलत दे रहा है ना, यहाँ पे एरर आ जा रहा है, रेड रेड आ जा रहा है, देखो यहाँ पे रेड रेड दिखा देगा, तो इसको हम मिटा देते हैं, ठीक है। हमने बाइट ले रखा है तो सिर्फ बाइट डालेंगे। प्रिंट करते हैं किसको, हमको प्रिंट करना है प्रिंट एल करते हैं यार, ओनली प्रिंट नहीं, ठीक है, प्रिंट करते हैं हम माई अरे के कौन से index को, माई अरे के फिफ्थ index को। तो मैं फाइव लिख देता हूँ और राइट क्लिक करके रन करता हूँ, ठीक है। तो देखना ये सबसे पहले ऊपर में क्या है, यही है हमारा अरे जो है फाइव index जो भी होगा सिक्स, ये देखो प्रिंट करके ले आया, ठीक है। जीरो से काउंटिंग होएगी, सिक्स यहाँ पे गिन लीजिए। तो ये इस तरीके से आप एक्सप्लिसिटली जो है वो काउंट एक्सप्लिसिटली जो है अरे डिफाइन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर आपने ऐसे लिख दिया वैर, और आप इसको भैल कीवर्ड के साथ भी बना सकते हैं, भैल, ठीक है, भैल मैंने बनाया भैल, और मैं लिखता हूँ फ्रेंड्स, ठीक है, फ्रेंड्स इक्वल टू, और ऐसे इक्वल टू तो नहीं, आप ऐसा लिखिए एक्सप्लिसिटली बनाना है तो, और यहाँ पे लिखते हैं अरे, और कौन से टाइप का रहेगा, तो दोस्त का नाम स्ट्रिंग रहेगा, तो मैंने लिखा string equal to array of, और अरे ऑफ में सारा नाम लिख देंगे, ठीक है, सुमित, ठीक है, अमित, है ना, शुभम, ठीक है, और जो भी हम यहाँ लिखेंगे अंकित लीजिए। ये फ्रेंड्स में सारा जो है अब सिर्फ और सिर्फ स्ट्रिंग टाइप का डेटा आएगा। अगर आप यहाँ पे गलती से भी कुछ लिखने का कोशिश करेंगे, लीजिए सेवेंटी एट, तो देखिए पूरा रेड एरर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये टाइप सेफ इसीलिए है आपका आ, क्या kotlin, ओके। तो फ्रेंड्स हमारा बन गया एक अरे। अब इस फ्रेंड्स के पास, ठीक है, आप एक्सेस कर सकते हैं ऐसे करके, अब बिग ब्रैकेट लगाइए। अगर आप फोर index देखना चाहते हैं कि क्या है तो आप लिखिए साउट और इस प्रिंट में पास कर दीजिए यहाँ, और इसको सेव कीजिए, रन कर लीजिए। थोड़ा रन करते हैं तो आपको देखिए फ्रेंड का जो फोर्थ index होगा zero one two three, three index है, आपने फोर मांगा है तो ये आ गया array index out of bound exception, ठीक है, कि आपने मांग दिया क्या फोर, और है कितना, जीरो पे सुमित है, वन पे अमित है, टू पे शुभम है, थ्री पे अंकित है, और आप फोर्थ मांग रहे हो तो फोर्थ एलिमेंट तो है नहीं यहाँ पे फोर्थ index वाला, तो यहाँ पर जब नहीं है तो कैसे होगा, तो इसीलिए एक एक्सेप्शन आ जाती है, एक एरर आ जाता है array index out of bound exception, ठीक है। तो इसको आप समझिए कि जब भी array index out of bound exception आएगा तो इसका मतलब यह है कि अरे के index में, अरे एलिमेंट्स में एलिमेंट है नहीं और आप उससे ज़्यादा मांग रहे हैं, ठीक है, तो नहीं आएगा। तो इसका मतलब अगर मैं थ्री लिखूं तो आ जाना चाहिए, क्योंकि zero one two three, three पे अंकित है तो अंकित आपको मिल जाना चाहिए। तो ये लीजिए अंकित, ये आ गया, देखा। तो इस तरीके से आप जो है अरे बना सकते हैं, एक्सप्लिसिटली टाइप अरे बना सकते हैं। अच्छा, फिर आप भैर कीवर्ड के साथ बनाया मैंने, यहाँ पर नीचे भैल कीवर्ड के साथ बनाया, इसमें क्या फ़र्क है, ठीक है। जैसे मान लीजिए मैं बनाता हूँ यहाँ पे एक और अरे भैर एक्स, ठीक है, भैर एक्स इक्वल टू या लिखते हैं माई माई लिस्ट, ठीक है, या यहाँ पे क्या लिखते हैं, माय फ्रेंड, ठीक है, माय फ्रेंड, एक और माय फ्रेंड, और यहाँ पे लिख देते हैं लेट से कुछ भी लिख देते हैं यहाँ पे, बस इक्वल टू अरे ऑफ, ठीक है, अरे ऑफ, और इस अरे ऑफ में डालते हैं सुमित अगेन कॉमा रंजीत, ठीक है, बस इतना ही रखते हैं। और अगर आप चाहें तो फिर से my friend equal to array of, अगर आप यहाँ पे अपडेट कर दे तो वैल्यू जो है अपडेट हो जाएगा, अंकित कॉमा शुभम, ये वैल्यू जो है अपडेट हो जाएगा, ठीक है। अगर आप यहाँ से अपडेट करना चाहें तो माई अरे नहीं, माय फ्रेंड नाम है ना, माय फ्रेंड लीजिए। तो अगर अब आप रन करेंगे यहाँ से प्रिंट करके देखेंगे, प्रिंट एल एन, और अगर आप यहाँ पे माय फ्रेंड देखिए एक्सेस कीजिए किसको, अगर आप जीरो index के करते हैं एक्सेस तो देखिए जीरो index में आपको क्या है, अंकित लिखा हुआ है, ठीक है, ए एन के टी आई हो गया तो ए एन के टी आई आएगा, देखो ए एन के टी आई जीरो में। लेकिन अगर आप इसको मिटा देते हैं, ठीक है, अगर आपने वो रखा है तो सिर्फ और सिर्फ यही है, पहले वाला तो सुमित आना चाहिए, तो बिल्कुल सुमित आएगा। देखिए आप जो जीरो index है, तो भैर कीवर्ड का वही जो मैंने आपको देखिए सुमित आ गया, तो भैर कीवर्ड का वही मतलब होता है कि आप बाद में वैल्यू जो है वो अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे हमने यहाँ पे अरे अपडेट कर दिया तो ये हो गया updating the array, ठीक है, कि आप updating the array, ठीक है, तो ये आपने अपडेट कर दिया, राइट। लेकिन वैल्यू जो है वो वही रह गया, मतलब वैल्यू जो है यहाँ से अपडेट हो गया, अब अरे जो है अपडेट हो गया, रेफरेंस उसका चेंज हो गया। लेकिन वैल कीवर्ड में ऐसा नहीं होगा, वही रह जाएगा परमानेंटली। अगर मैं लिखता हूँ वैल, ठीक है, माई माई ऐसे लिख देता हूँ कार्ट, ठीक है, यहाँ लिखते हैं माई नम मार्क्स, माई मार्क्स, ठीक है। अगर आप इसमें लिखते हैं अरे ऑफ, अरे ऑफ, और यहाँ लिख देते हैं मार्क्स में थर्टी फोर, फिफ्टी फोर, ठीक है। अगर हम यहाँ पे अपडेट करें, अगर इसको प्रिंट एल एन पहले करके देखते हैं, प्रिंट एल एन, ठीक है, अगर मैं प्रिंट एल एन करूँ थर्ट जीरो index को, माई मार्क्स के, माई मार्क्स के जीरो index को ऐसे करके, और इसको रन करता हूँ तो आपको थर्टी फोर मिलेगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी अभी थर्टी फोर मिलने में। तो माई मार्क्स जो है जीरो index पे क्या आ गया, थर्टी फोर, ठीक है। अगर इसको हम अपडेट करें, क्योंकि ये वैल कीवर्ड से बना हुआ है, तो हम लिखते हैं updating the array, ठीक है। अब इसको अपडेट करते हैं तो मैं फिर से लिखता हूँ माई मार्क्स और इक्वल अरे ऑफ, ठीक है, अरे ऑफ यहाँ पे लिख देते हैं नाइन्टी एट इस बार, और यहाँ लिख देते हैं सेवेंटी एट। देखो यहीं पे एरर देने लगा, ठीक है, माई मार्क्स वाला ही आप चलाओगे तो रन करोगे कंपाइल टाइम ये एरर आपको थ्रो करके दे देगा कि भाई एरर है भाई नहीं चलेगा। Val can not be reassigned, val keyword से जो भी आप बनाओगे वो दोबारा रीअसाइन नहीं किया जा सकता है, ये चीज़ है अरे में, तो ये समझना इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो वेर से जो भी आप बनाओगे उसको रीअसाइन कर सकते हो, लेकिन वैल से बनाया हुआ चीज़ को आप रीअसाइन जो है वो नहीं कर सकते हो।
अच्छा तो क्या आप और वैल्यू चेंज कर सकते हो कुछ? हाँ, वैल्यू क्या, एलिमेंट का वैल्यू चेंज कर सकते हो वैल कीवर्ड से, अरे पूरा एरे चेंज नहीं कर सकते। मतलब कि इसको मैं कमेंट करता हूँ, यहाँ लिखता हूँ, मान लीजिए इस 34 को आपको रिप्लेस करना है तो मैं लिख देता हूँ क्या, माई मार्क्स, ठीक है, इसमें क्या इसके जो index है जीरो index, उस जीरो index पे क्या करो, जाके क्या डाल दो भाई, 98 डाल दो। लीजिए, अब अगर जीरो index को मैंने यहाँ अपडेट कर दिया तो देखो तो ये रन करूँगा तो आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा 98। इस बार कोई दिक्कत नहीं होगी आपको आने में। ये लीजिए, ये देखो 98 आ गया। पहले क्या आ रहा था आपका जो था 34, अभी क्या आ गया 98। तो ये चीज़ हो गया वैर और वैल के बीच डिफरेंस जब आप अरे बनाते हो। फिर मैंने आपको अरे में बताया कि किस तरीके से आप अरे बना सकते हो। आप अरे किसी भी टाइप का बना सकते हो, किसी भी डेटा टाइप का जो आप पढ़े हो, मतलब boolean, string, char, int, byte, long, short, float, double, कुछ भी ऐसा बना सकते हो, ठीक है। तो वो ध्यान में रखना और आप बना के आप प्रैक्टिस खुद से कीजिए, ठीक है। जो मैंने नहीं बताया, मतलब कि कैर मैंने यहाँ पे नहीं बताया, तो आप कैर जो है खुद से बनाइए, क्योंकि सेम तरीका है ना। अगर पूरा बताऊंगा तो आप सीखोगे क्या, फिर आप कैरेक्टर का बनाइए उसी तरीके से अरे, आप उसी तरीके से अरे बनाइए। काफ़ी सारी चीज़ों का मतलब जो भी इसमें है, डबल है, फ्लोट है, लॉन्ग है, इंट है, बुलियन का अरे बनाइए तो true false true false true false वो स्टोर करेगा। तो इतनी सारे चीज़ें मैंने आपको अरे के बारे में बताया। अरे क्या है, अरे कैसे बनता है, अरे कैसे अपडेट होता है, भैर और भैल से रिलेटेड अरे में क्या कॉन्सेप्ट है, कैसे आप अपडेट कर सकते हैं। फिर ये हो गया आपका अरे में, ठीक है। ये देखिए यहाँ थोड़ा सा थ्योरेटिकल अगर आप बात करें तो एक्सप्लिसिटली ये बनाने के लिए कि यहाँ पे भाई बाइट हो गया, अब ये फिक्स हो गया, लॉक हो गया कि सिर्फ और सिर्फ बाइट वाला इसमें ही जाएगा और कुछ नहीं जाएगा, ठीक है। भैर माई अरे ये तो मैंने आपको बताया ही है, ठीक है, ये अपडेट करने के लिए। और एलिमेंट्स किस तरीके से रिप्लेस हो सकते हैं वो मैंने आपको यहाँ बताया, ठीक है। एक बहुत ही अच्छा एक्सप्लिसिटली मैंने अपडेट करने के लिए बता दिया आपको, है ना। अभी अपडेट करने के लिए बताया कि भाई भैर अरे में दो अरे बना के एक अरे दूसरा अरे जो है वो डाल सकते हैं, अपडेट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। आप भैल वाले में मैंने बताया किस तरीके से कर सकते हैं, एक्सप्लिसिटली मैंने आपको बता ही दिया कि आप यहाँ पे ऐसे लगा के अरे बाइट तो बाइट हो जाएगा, शॉर्ट लिखोगे तो सिर्फ शॉर्ट हो जाएगा, वो बताया। ऊपर में मैंने आपको अरे बताया, ठीक है। अब एक कोड बनाते हैं, हल्का छोटा सा प्रोजेक्ट बनाते हैं जो बहुत अच्छा होएगा। मतलब मान लीजिए कि आपका ऐसा दोस्त है, ठीक है, मान लीजिए अमित है, शुभम है, ठीक है, और राहुल है, ओके, और कुछ लड़कियां हैं, फॉर लेट से सेनोरिटा है, टीना है और प्रिया है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों का रिलेशन, ठीक है, मतलब इसके और इसके साथ एक मैसेज प्रिंट करवाएंगे जो रैंडमली कोई किसी को भी किसी से जोड़ देगा। मतलब हो सकता है अमित को सेनोरिटा से जोड़ दे, हो सकता है अमित को टीना से जोड़ दे, या हो सकता है राहुल को प्रिया से जोड़ दे, या राहुल को टीना से जोड़ दे, या राहुल को शुभम से जोड़ दे, किसी के साथ भी ऐसा जोड़ सकता है, ठीक है।
तो ऐसा कुछ हम एक अरे से रिलेटेड बनाएंगे जो हमको बहुत सारा कॉन्सेप्ट जो है वो समझाएगा। उससे पहले मैं आपसे एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि अरे एक जब ऑब्जेक्ट है तो ऑब्जेक्ट के पास बिहेवियर भी होते हैं, तो बिहेवियर का मतलब क्या, फंक्शन। तो इसके पास एक फंक्शन है साइज नाम का, जो साइज रिटर्न करके देगा, ठीक है, मतलब साइज देगा। जैसे सपोज कि माई मार्क्स, तो माई मार्क्स का साइज अगर आपको देखना है, प्रिंट एल एन, इसका कितना साइज है अरे का, ठीक है, तो माई मार्क्स डॉट साइज, ये लीजिए। अगर मैं साइज रिटर्न करूँ और रन करूँ तो क्या आएगा वो देखिए ज़रा। तो ये थोड़ा सा वेट करते हैं इसको चलने का कोड को, और देखो सबसे लास्ट में हमने रिटर्न किया है, है ना, सबसे नीचे, तो सबसे नीचे आएगा और सबसे नीचे देखो ये क्या है, माई अरे डॉट साइज सिक्स, ठीक है। तो माई अरे कहाँ है हमारा, माई अरे ऊपर हमारा बना हुआ होगा कहीं। माई अरे में देखो तो one two three four five six, six element है, तो एलिमेंट जितना रहेगा वही हमारा साइज हो जाता है किसका, अरे का, ठीक है। तो ये हमारा साइज हो गया अरे का, राइट, तो सिक्स साइज हो गया, तो ये साइज रिटर्न करके देगा। ओके, गॉट इट। चलिए एक प्रोजेक्ट बनाते हैं थोड़ा सा, और एक छोटा सा फन प्रोजेक्ट, लेट से रिलेशनशिप, रिलेशनशिप ऐसे लिख देते हैं, रिलेशनशिप, रिलेशनशिप अरे, ठीक है, रिलेशनशिप अरे मैंने इसका, अरे यार क्लास बना दिया यार फिर से, ये आदत नहीं छूटेगा यार मेरा क्लास वाला। इसको राइट क्लिक करो और kotlin के फाइल में जाना है यार, यहाँ लिखेंगे रिलेशनशिप अरे, ठीक है। लीजिए इस रिलेशनशिप अरे में ये सब बंद करो, क्लोज ऑल, सिर्फ और सिर्फ relationship array dot K T खोलिए। यहाँ हम फंक्शन बनाते हैं, ठीक है, पहले तो मेन फंक्शन बनाते हैं। लीजिए मेन फंक्शन बन गया। अब ये कोड मैंने आपको यहाँ दे भी रखा है, तो अगर आपको कभी कंफ्यूजन होगा तो देंगे, ठीक है। तो कुछ लड़के होंगे, कुछ लड़कियाँ होंगी, ठीक है। उसके बाद हमको कन्फेशन मैसेज करना होगा, है ना, वो सब कहना होगा जो यहाँ पे है, ठीक है। तो मान लीजिए मैं एक जितने सारा लड़का है वो सबको हम अरे में रख सकते हैं ना, जी हाँ बिल्कुल रख सकते हैं। तो ऐसे लिख देते हैं, मैं ऐसे मैं लिख देता हूँ कि भाई भैर या भैल लिख दीजिए, क्योंकि हमको वैल्यू तो चेंज करवाना नहीं है, तो मैं लिख देता हूँ भैल बॉयज़, ठीक है, बॉयज़ इक्वल टू, ठीक है। और इसका एक एक्सप्लिसिट स्ट्रिंग टाइप भी आप ऐसे लिख सकते हैं, है ना, कि अरे में किसका टाइप रहेगा भाई, यह स्ट्रिंग का, राइट। इसमें अरे ऑफ यहाँ पे लिख दीजिए अमित, एक अमित है, ठीक है, एक शुभम है, ठीक है, एक आयुष है, ठीक है, और एक राहुल है, लेट से, ठीक है। आइए नीचे ये क्या हो गया, एक variable, एक अरे हो गया बॉयज का, है ना, मतलब सारा बॉय को हमने एक अरे, अरे में रख लिया। एक और भैल से बनाते हैं गर्ल्स का, जो चेंज होगी नहीं, क्लास में लड़कियां भी हैं, ठीक है, अरे और स्ट्रिंग क्लास में अगर लड़कियां हैं मान लीजिए, ठीक है, और array ऑफ यहाँ लिख देते हैं सेनोरिटा, टीना, रिया और प्रिया। लीजिए ये एक और array हो गया गर्ल का, ठीक है, गर्ल्स लिख देते हैं, नॉट सिर्फ गर्ल। अब इनका एक कन्फेशन मैसेज होगा, ठीक है, कन्फेशन ऐसे लिख देते हैं मैसेज या कन्फेशन मैसेज या कुछ भी लिख दो, ठीक है। तो मैं लिख देता हूँ जस्ट से मैसेज, ठीक है, ये मैसेज कुछ उनको बोलना चाहते हैं, ठीक है। अरे ये भी स्ट्रिंग में ही बोलेंगे, ठीक है, क्योंकि भाई नंबर उनको समझ में आएगा नहीं। ओके, इक्वल्स array ऑफ, लीजिए यहाँ पर हम लिख देते हैं लव्स, ठीक है, यहाँ लिख देते हैं लाइक्स, यहाँ लिखते हैं हेट, यहाँ लिखते हैं डोंट लाइक, डोंट लाइक, ठीक है। लीजिए अब हमको क्या करना है, ध्यान से समझिए। ये जो है बॉय गर्ल्स है, तो बॉय बोलेगा, ठीक है, ऐसे कि Amit loves senorita, Amit loves Tina, या Shubham loves Tina, Ayush loves Riya, Rahul loves Priya, या Rahul hate Priya, Rahul don't like Priya, इस तरीके से कुछ भी खुद से मिक्सअप होके आएगा, है ना, खुद से हमको एक मैसेज वो प्रिंट करके आएगा, ठीक है। हम ऐसा कोड बना रहे हैं, ओके, किसी का किसी से रिलेशन जोड़ दे रहा है खुद से। ये बहुत ही फन प्रोजेक्ट है। तो हमने देखो क्या किया, सारे बॉयज़ को एक array में लिख लिया, क्योंकि एक टाइप का है तो हमको रखना था, तो हम अलग-अलग variable क्यों बनाते हैं, array में लिख लिया, सारे लड़कियों को array में लिख लिया, सारा मैसेज जो था उसको array में लिख लिया। अब इसी पर हमको कुछ फंक्शन परफॉर्म करना होगा। देखिए जी यहाँ पे मैंने क्या किया है कि बॉय साइज, ठीक है, अब बॉय का क्या जो साइज है, कितना साइज है, ठीक है, एक दो तीन चार, ठीक है, चार है, तो हम एक सबको एक यहाँ स्टोर कर लेंगे, ठीक है, यहाँ पर हम सबको स्टोर कर लेंगे और सब क्या ये इंट रिटर्न करेगा, वन टू थ्री जो भी रिटर्न करता है साइज मेथड, साइज फंक्शन वो इंट रिटर्न करता है, ठीक है। तो मैं ऐसा लिखता हूँ कि भाई भैल एक बनाता हूँ और लिख देता हूँ बॉयज साइज, ठीक है, बॉयज या टोटल बॉयज ऐसे लिख देते हैं, है ना, टोटल बॉयज, ओके। और लेट से ऐसे लिखते हैं यार बॉयज साइज, यही सही है, या बॉयज टोटल ऐसे भी आप लिख सकते हो, जो भी आपका साइज है वो काउंट कर देगा, है ना। तो इसमें क्या लिखना है हमको, बॉयज़ डॉट साइज, तो ये टोटल बॉयज़ आपको प्रिंट करके दे देगा, मतलब रिटर्न करके दे देगा, है ना, बॉयज़ डॉट साइज, ठीक है। और ये साइज मेथड ही है ना यार, साइज, इंट, ठीक है। लीजिए साइज आपको दे दिया, इस तरीके से आप लिखोगे तो वैल गर्ल्स गर्ल्स टोटल, ये कितनी गर्ल्स हैं, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं boys dot sorry girls dot size, जो भी गर्ल्स के साइज होगा, ठीक है, और गर्ल्स डॉट साइज आप लिखो, ओके। अगर आपको प्रिंट करके देखना है तो देखो प्रिंट एलन में अगर मैं करता हूँ बॉयज़ टोटल तो क्या आएगा, ठीक है। अभी मैं बॉयज़ टोटल में देखता हूँ तो एक दो तीन चार है, ठीक है। लीजिए चार आएगा तो आपको चार आना चाहिए रिटर्न करके। लीजिए चार रिटर्न करके आया, इसका मतलब हमारा कोड जो है सारा सही है, ठीक है। इसको हमको अभी ज़रूरत नहीं है हम प्रिंट करवाने का, इसको हटा देते हैं और वैल लिख देते हैं मैसेज टोटल। मैसेज टोटल जो है वो भी टोटल मैसेज क्या है, क्योंकि हमको उसको भी गिनना है कि कौन सा मैसेज है और क्या है। अभी मैं बता दूँ आपको हम लोग क्या करेंगे, बहुत ही फन होगा, ठीक है। मैसेज टोटल में मैसेज डॉट साइज लीजिए। अब देखिए हमने क्या क्या अब एक, तो अब हम क्या करेंगे इसको, तो अब हम क्या करेंगे कि वैल रैंडम वन, ठीक है, रैंडम टू और रैंडम थ्री, ये जो नंबर है यहाँ मैथ डॉट रैंडम से, ठीक है, इस रैंडम फंक्शन से एक रैंडम नंबर प्रिंट करवाएंगे और वो रैंडम नंबर निकाल करके हम बॉयज साइज, मतलब ये जो साइज होगा सिक्स होगा, इससे हम कुछ भी गुना करवाएंगे और उसको टू इंट में बदल देंगे, जो हमने पहले देख रखा है कि टू इंट करने पर इंटीजर बन जाता है, ठीक है, अभी हमने देखा है। तो टू इंट में बदलेगा तो क्या होगा कि हमको एक index, एक नंबर मिलेगा और यही नंबर हम पास कर देंगे इस बॉय के लिए, ठीक है, जैसे बॉय, और वो सेलेक्ट हो जाएगा और फिर हम उसी नंबर को पास करेंगे गर्ल के लिए जो आएगा, फिर उसी नंबर को हम मैसेज के लिए पास कर देंगे, ठीक है, वो एक तरीके से index के जैसा बिहेव करेगा। तो रैंडमली वो किसी के पास, किसी के पास भी जा कर के कोई भी नंबर जनरेट होगा, तो कोई भी नंबर मतलब कि कोई भी index है ना, और जब कोई भी index जनरेट होगा, मतलब मान लीजिए यहाँ से टू जनरेट हो गया तो टू जीरो वन, ये वन आ गया, तो पहले हम ऊपर वाला प्रिंट करेंगे, ठीक है, जीरो वन, ये टू है, यहाँ पे मान लीजिए टू है, ठीक है, ये टू आ गया, ये आ गया आपका थ्री, ठीक है। तो इस तरीके से आपस में फिर हम इसको प्रिंट करवा देंगे, है ना, कुछ भी यहाँ से प्रिंट हो जाएगा रैंडम नंबर। ये हमारा रैंडम नंबर जो है, जो भी जनरेट होगा और इसको variable में होल्ड कर लेंगे, वो हमारा index हो जाएगा, ठीक है। वो index हम पास कर रहे होंगे, तो वो index हम पास करते हैं। सबसे पहले तो हमको रैंडम नंबर बनाना है, तो हम ऊपर जाएंगे, यहाँ लिखते हैं कि वैल, ठीक है, वैल, और हम लिखते हैं बॉय index, ठीक है। सबसे पहले तो एक बॉय का जो index होगा वो, ठीक है, बॉय index, और इस index में हम लिखते हैं इक्वल टू, ठीक है, क्या, मैथ, ठीक है, ये जावा का एक क्लास है, लैंग पैकेज में है, ठीक है, मैथ डॉट रैंडम, इसके पास एक फंक्शन है जो रैंडम नंबर जनरेट करवाएगा। इसको हमको गुना करवा देना है किससे, इनटू बॉयज़ टोटल, जो बॉयज़ का साइज है उससे, ठीक है। और हम इसको क्या बोलेंगे, इसको इतना को कि भाई पहले इसको एक ब्रैकेट में डाल देते हैं, ठीक है, मैथ डॉट रैंडम इसको, और इसको बोलेंगे कि सबको गुना करने के बाद toInt में कन्वर्ट करके दे दो, जो भी आएगा, ठीक है, जो भी रैंडम नंबर जो ये है जनरेट होगा उसको एक इंटीजर में वैल्यू दे दो, ठीक है, तो वो आपको इंटीजर में वैल्यू दे देगा। वेल इस तरीके से गर्ल index कर लेंगे, गर्ल के लिए index निकाल लेंगे और इक्वल टू यहाँ क्या लिखेंगे फिर से उसी तरीके से कि math dot random dot random number generate करेगा इनटू किसके साथ अभी की मल्टीप्लाई करवाना है इस बार, गर्ल्स गर्ल्स टोटल के साथ, ठीक है, डॉट toInt, ओके। लीजिए अब वैल बची हमारा मैसेज, ठीक है, मैसेज टोटल, तो इसके साथ लिख देते हैं मैसेज index, ठीक है, मैसेज index इक्वल टू यहाँ पे भी हम मैथ डॉट रैंडम कर देंगे, मैथ डॉट रैंडम, जिससे कि हमारा रैंडम नंबर निकल जाएगा, इंटू इसके साथ भी हम इंटू करवाएंगे, क्योंकि हम नहीं करवाएंगे तो फिर हम किसके साथ क्या बोले, बोलेंगे मतलब पता ही नहीं चलेगा किसके किसके हम index को ला रहे हैं, क्या मैसेज टोटल वाले को या यहाँ पर किसके, गर्ल्स को, बॉयज़ को, किसको, ठीक है। इनटू हम किसको ले आएंगे यहाँ से, मैसेज टोटल को, ठीक है, और डॉट टू देखिए अगर आपको ये चीज़ नहीं समझ में आ रहा है तो आप एक बार इसको देखिए पूरा, फिर से समझिए, फिर से वीडियो को देखिएगा, दोबारा देखिएगा, समझ में आ जाएगा, ठीक है। लीजिए हमारा सब कुछ रेडी है। अब यही मैसेज index हम पास करेंगे एक लड़के के लिए और एक लड़की के लिए बारी बारी से रिस्पेक्टिवली, ठीक है, और उसको हम निकाल देंगे, ठीक है। तो हम लिखते हैं कि फिर भाई वेर फ्रेज, ठीक है, या हम लिखते हैं वेर मैसेज, बिग मैसेज, और लेट से कन्फेशन, ठीक है, कन्फेशन ऐसे लिख देते हैं, वेर कन्फेशन इक्वल्स, और अब इस इक्वल में आपको क्या लिखना है, डबल कोटेशन, ठीक है। सबसे पहले लड़के का नाम आना चाहिए, तो लड़के का नाम कैसे index से निकलेगा, तो मान लीजिए लड़के का नाम निकलेगा उसके index से ना, तो मैं लिखूंगा यहाँ पे डॉलर का साइन, ठीक है, डॉलर का साइन, और उसके बाद ये करली ब्रेसेस, ठीक है, ये डॉलर का साइन और करली ब्रेसेस, इसमें लिखूंगा क्या, इसमें लिखूंगा मैं बॉयज़, ठीक है, कह के सबसे पहले हमको लड़के का नाम लिखना है बॉयज़, और अब हमको इसमें index पास करना है, तो index के जगह हम यही पास करेंगे बॉय index, जो हमने रैंडमली index बनवाया है, बॉय index. लीजिए अब बॉय index देंगे, फिर स्पेस लगाएंगे, है ना, और स्पेस लगाने के बाद फिर से लिखेंगे क्या यहाँ पर ऐसे फिर से रैंडमली, और अब की बार क्या लिखना है हमको, मैसेज वाला लिखना है, तो मैं लिखूंगा इस तरीके से, ठीक है, और यहाँ पे हम मैसेज लिखेंगे, मतलब कि मैसेज का, और इसमें पास कर देंगे मैसेज, और यहाँ पर लिख देंगे किसका index, कौन सा index आना चाहिए इस बार। अब यहाँ से कोई भी index आएगा रैंडमली, जो नंबर जनरेट होगा तो नंबर जनरेट होगा तो बॉय index से उठा लेगा। मान लीजिए वन आया तो जीरो वन, वन index पास हुआ मतलब शुभम। अब ये मैसेज से कौन सा index पास हुआ, यहाँ से मैसेज index वाला, मैसेज index. अब मैसेज index का वैल्यू मान लीजिए कुछ और है, ठीक है, मैसेज index का वैल्यू है वन, ठीक है, तो ये वन आ जाएगा। ये मैसेज index में कहाँ है, यहाँ वन है, तो वन ये है, तो शुभम और वन, तो इसका मतलब शुभम और लाइक्स मिल गया, तो शुभम लाइक्स हो गया। अगर हम फिर स्पेस देंगे और यहाँ से हमको क्या लास्ट बार लिखना है, गर्ल, गर्ल index क्या है, उसी तरीके से गर्ल index मान लीजिए पास कर देंगे टीना, अगर टू जीरो और वन आ गया तो अगर वन आया तो शुभम लाइक्स टीना ऐसे करके आ जाएगा। अब ये डिपेंड करता है जेबीएम पे, कुछ भी बना सकता है, ये मेरे कहने पे नहीं आएगा कि टीना को ले आओ या किसी और को ले आओ उठा के, ये कोई भी को मतलब किसी भी आ, कोई भी रैंडम नंबर जनरेट कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे गर्ल्स, ठीक है, और यहाँ पर क्या लिख देंगे, यहाँ लिखते हैं गर्ल index, ठीक है। लीजिए अब यहाँ पर इसी कन्फेशन को हम प्रिंट कर लेंगे, है ना। यहाँ नीचे आइए, इसको प्रिंट एल एन लिखिए, ओके, और प्रिंट कर लीजिए यहाँ कन्फेशन जो भी है हमारा, आ लीजिए ये हमारा प्रोग्राम रेडी है इस तरीके से। और अब देखिए कितना मज़ा आएगा ये प्रोग्राम को चलाने में, क्योंकि ये सब चीज़ का मिक्सचर है जो मैंने आपको बताया कि भाई इस तरीके से आप पढ़ेंगे। और ये क्या है करली ब्रेसेस वाला, वो भी मैं थोड़ा सा बताऊंगा आपको अभी। देखिए शुभम लव्स टीना, एक्सीडेंटली वही हो गया जो होना चाहिए था, ठीक है। चलिए फिर से रन करते हैं, ठीक है। लीजिए इस बार क्या आया, अमित लव्स टी लाइक्स टीना। फिर से इसको एक बारी स्टॉप करते हैं, ठीक है, और स्टॉप करते हैं और रन करते हैं, फिर से रीरन करते हैं। देखिए अमित लव्स टीना भी आ रहा है, ठीक है। अभी ये प्रोसेसर के ऊपर डिपेंड करता है, कुछ भी आ सकता है, ठीक है, कभी भी। तो इस तरीके से आपका आ गया एक बार और आप अगर आ, तो इस तरीके से फिर आप प्ले कर सकते हैं और चीज़ों को जब आप समझिएगा तो काफ़ी सारी चीज़ें अब आपको समझ में आएंगी, राइट। सो I hope कि अब आपको ये सब समझ में आया होगा, ठीक है, कि साइज़ मेथड क्या करे कर रहा होगा और साइज़ आपको रिटर्न करके देता है, उससे हम एक ये काम करवा ले रहे हैं यहाँ से, ठीक है। और देखो राहुल है टीना आ गया इस बार, ठीक है, बार बार टीना ही आ जा रहा है, तो ये प्रोसेसर के ऊपर डिपेंड करता है, कुछ भी आ सकता है, ठीक है। आपको इसमें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा नहीं कि आपको क्या आ रहा है वही बताओ। तो ये रैंडम नंबर कुछ भी जनरेट होता है, कुछ भी बनता है। देखिए इस बार आया राहुल लाइक्स सेनोरिटा, तो कुछ भी आ जाएगा, राइट। तो आ, मैंने आपको बताया कि आप array के साथ कैसे आप array बनाते हैं, क्या array क्या होता है, एक सिमिलर टाइप ऑफ डेटा आप array में होल्ड कर सकते हैं, जिस तरीके से हमने यहाँ पे किया। साइज़ मेथड क्या करता है, फंक्शन साइज़ दे देगा, कितना साइज़ है, उससे हमने यहाँ पे क्या किया कि एक index निकाल दिया और index को पास कर दिया और यहाँ से हम कर लिया। अब ये क्या है, ये सिंटैक्स जो है आपको जो करली ब्रेसेस और ये दिख रहा है डॉलर साइन, ये मतलब मान लीजिए कि हमने लिखा भैर एक्स, ठीक है, और एक्स की वैल्यू है 45। अब हमको प्रिंट करना है, प्रिंट करना है कि the value of, तो हम कैसे लिखेंगे कि the value of x is, और एक्स is लिखने के बाद आप यहाँ पर प्लस कर सकते हैं क्या एक्स, ठीक है, एक ये तरीका हो गया। लेकिन मैं यहाँ नहीं चाहता हूँ, मैं ये चाहता हूँ कि मैं यहीं पे पास कर दूँ स्ट्रिंग लिटरल्स में, और मैं यहाँ पे पास करूँगा ऐसे करके, ठीक है, और ये ऐसे करके पास करूँगा एक्स, ठीक है। और ये एक्स अभी तो आ, क्या है हमारा, स्ट्रिंग नहीं है तो स्ट्रिंग नहीं है तो सिर्फ और सिर्फ ये ऐसे होगा। ये आप दीजिए डॉलर का साइन और एक्स लिख दीजिए खाली, और राइट क्लिक करके अगर आप रन करेंगे तो आपको ये प्रिंट होके मिल जाएगा। एल एन कर देते हैं वरना चिपक जाएगा एक ही में। राइट क्लिक कीजिए, प्रिंट कर लीजिए, तो लीजिए अब आपको ये नीचे 45 ऐसे देख के मिल जाएगा। तो ये स्ट्रिंग लिटरल्स है, उसकी हम आगे और भी बात करेंगे स्ट्रिंग लिटरल्स की। देखिए the value of x is 45, तो ये इसी के लिए अगर यहाँ पे स्ट्रिंग रहता, ठीक है, मान लीजिए इस एक्स में अगर अंकित लिखा हुआ है तो राइट क्लिक कीजिए और इसको रन कीजिए, तो देखिए क्या आएगा, आ, क्या अंकित आता है या नहीं आता है। ये लीजिए अंकित आ गया इस तरीके से। तो फिर आप मतलब यहाँ कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या था, हमारा अरे था तो हम इसलिए ये पास कर रहे थे, ठीक है। तो इस तरीके से आप चीज़ों को समझ सकते हैं और यही सारी चीज़ें जो है नोट्स में लिखी हुई हैं नीचे में, ठीक है। ये अरे अरे कंपैटिबल ये सब मैंने सारा आपको बता दिया, राइट। चलिए, तो I hope आपको समझ में आया होगा। अगर कोई पार्ट नहीं समझ में आया तो आप फिर से वीडियो को एक बार दोबारा देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। और कुछ कम दिक्कत है तो कमेंट कीजिए, ठीक है। चलिए मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए code with Ankit. Bye bye.